लेहरों से डरके नोका पार नहीं होती और कोशिश करने वालों की हार नहीं होती स्वागत छे आप सवनू लिबर्टी केरियर अकेडमी ना यूट्यूब ना प्लेटफर्म मा अने आजे आपने बदा बेगा थाया चे के आउनारी जे जिपीएसी नी परिक्षा चे अने एस्टीय नी परिक्षा चे ए परिक्षा नी तैयारी आपने कई रित करिये खास करी अने ज्यारे इतिहास विशय नी चर्चा आवे जे सवती मोटो विशय चे तो आ विशय नो सेलबस सुन छे परिक्षामा काया काया मुद्धा पुछाई चे अने एक टोपिक आपड़े आज भणवान आपण छे जेना आधार आपड़े खबर पड़े के इतिहास वि पड़ी चुक्यों छे अने जीपी एसी ये बे बो मोटी परिक्षा नी जायरत करी चे बराबर जे मां साउथी पेलेवेली परिक्षा कई छे तो के जीपी एसी क्लास वंटू 164 जग्या हो छे डिसेंबर महिना आजु बाजु एना फॉर्म परावाना छे तो आपड़ी त आटला महिना आपड़ा हात मा छे अने शारेम सारी प्रिप्रेशन आटला समय मा तही शोके छे तो एनी प्रम्सारी चालो करी देवाई हवे मानुके तमारो टार्गेट जी-पेशिनने तिपन ST आई छे तो तो बहु जल्दी प्रिप्रेशन करवी पड़ से तमारे सप्ट तो जेम आप सवने खबार आ जोशे कि आपड़ी जे जीपीएसी नी परिक्षा होएचे एनी अंदर त्रोण अलग-अलग स्टेज होएचे सवथी पेलो स्टेजे लेके प्रिलिम्स नी परिक्षा एना पची आवेचे मुख्या परिक्षा आने पची आवेचे इंटर्विय जे प्रिलिम्स नी परिक्षा छे एना टोटल 400 माकनी होएचे आने इमां बे पेपर होएचे GS1 और GS2 तो आपड़ो इतिहास विशे एक कईया टॉपिक मां स्वारी कईया पेपर मां आवानों छे तो जवाब छे GS1 ए GS1 मां आवेचे GS1 नी अंदर इतिहास सांस्कुतिक वा अने करंड़ फेस ए बदू GS2 मा आवशे तो आपड़ी प्राथमीक परिक्षानी अंदर इतिहास विशे जे तमने 50 मार्क मां मदद करसे आना पची आवेचे मुख्य परिक्षा मुख्य परिक्षानी अंदर टोटल 6 पेपर है मेंस एक्जामनी अंदर पराबर एक शे एसे एडले के निबंधनु पेपर एना पची आवेचे गुजराती भाशानु पेपर अंग्रेजी भाशानु पेपर अने पची आवशे GS1 जन्रल सडीस पेपर नंबर वन अने एनी अंदर पन आपने इतिहास मदद करे छे बराबर 5 सवालों आवशे अने एना जवाब तमारे लगवाने थाशे परन्तु फरक्ष्या पढ़वानों छे के अहीं तमें जे जवाब लख्षो ए 200 शब्द माहा से लेके डिस्क्रिप्टिव आंसर असे चाहे STI नी मेंस होई चाहे GPS नी मेंस होई डिस्क्रिप्टिव आंसर सिस्टम आरेशे बराबर GS2, GS3 ये लेके टोट हवे इति आशना syllabus नी चर्चा करिए तो सवथी पेलो जे topic आवे छे एचे सिंदुखिन सब्यता इंडस्वली civilization syllabus नी अंदर पेलो वेलो topic आचे परन्तु जयारे आपड़े regular lectures भणवानू चालू करशूँ तो त्यारे हुँजे शरवात करीश ए सिंदुखिन ती नीजधाए एनी पेला हुँँ स्टोन ए जेलेके पाशान युग मा जाईश औने पाशान युगीन सब्यता होजे आती ए बराब सिंदुखिन चब्यता अने गुजरात बराबर आ आखा टोपिक नी चर्च आपड़े डीटेल मां करशूँ अने आ टोपिक एवो छे के जे बियाजाच चाउथी बियाजाच चोविस्टु दी जे टिपन जीपी एसी नी प्रिलिम्स नी परिक्षाव लेवानी छे एब धामा पुछायलो चे त्रोण वकत मेंचनी परिक्षामा पण सिंदुखिन माती सवाल आवेला चे तो आटोपिक आपड़ा मांटे अत्ती शे महात्वनों थे जाएचे आने स्कीप नहीं करी शकाए एना पची जे सेकेंड टोपिक आपड़े बढशू एह शे वैदि सब्याता मादी सवाल आवेला चे तो आपड़ प्रिलिम्स एज एस वेल एज मेंज बनेनों टोपिक गणाशे अने एक अन्यमुद्धो जे तमने कल्चर मापन मदद कर से आने पॉलिटी मापन बंदद कर से के भारतिय समाज तेनी लाक्षनिकता हो बराबर तेना प्रश् चक्तो होई तो ए टॉपिक छे वैदिक सिविलाइजेशन वैदिक यूग बराबर भारतिय विचारधारा के आ मुझबनी बनी भारतिय तेहवारो मराबर पची भारतिय परंपरावो मराबर आ बद्धानी पाचर जे साइन्टिफिक नौलज छे लॉजिक छे ये बद्धा के 108 उपनिशद होई के अधार पुराण होई 2 महाकाव्य होई 5 स्मृती ग्रंथो होई के वेदांग नी रचना थे होई के 60 दर्शन नी रचना थे होई आब दू वैदिक सभ्यतानी देन आपने जुआ मड़ाज एना पची भारत नो सव प्रथम सामाजिक न धार्मिक कैए कि ये कूर रिवाजोने खतम करे अने सारा रिवाजोने आगर लए जा तो बस एनी जै मच गुत्म बुध माहाविर स्वामी सहितन्ग भीजा साइठ धर्मों हो से बुधिजम जैने जम सहितन्ह अविजा साइठ धर्मों होंई और ए भारतिये समाज माती प्रिवा जो नाके मेंस बराब प्रिलिम्स माथी एमना सवालो घणी वकत आवी चुकेला जे एना पची जे मुद्धों आपड़े टेकनिकली भणवा जशू बराबर तो एमा भले आपड़े लखी नाप्यों छे खाली नंद राजवन्ष सिलेबस नियंदा नंद राजवन्ष लखेलू करशू के जे सोड महा जन्पद ता एमा थी मगद महा जन्पद अज शुकाम सवती वदर सफड़ थयू बराबर एनी साथे साथे आपड़े जे राजवन्ष ने भणवाना थसे एमा आउशे ब्रुहद्रत वन्ष हर्यक वन्ष शिशुनाग वन्ष अने नंद वन्ष आब बद्धा टोपिक ने आपड़े डीटेल मा कवर करशू जारे ए पॉइंट पूरो थसे एना पची आवेचे भारत पर ना विदेशी आक्रमणों अने तेनु प्रभाव जारे तम्हे विदेशी आक्रमणों नी चर्चा करवा जाओ तो एमा कया कया मुद्द आवेचे तो भारत पर थाएलू सवथी पेलू विदेशी आक्रमण एटले फारसी आक्रमण मराबर जे इस्विशनपुर्वा पांच मी सदी मा थाईवा तो एना पची बीजू ग्रीक आक्रमण मराबर आ इस्विशनपुर्वा चोथी सदी मा थाईवा तो एलेक्जांडर नु जे आक एक प्राणि केते कुल्वत बार्षी जानों प्रप्रप्स पुखने भी को वहते हैं शीरी जीलारवी अखाहिं प्राणी होम्हाले सोनिती क्रूं प्रणे खेी एक पाती तur ?" पुझान अग्रनाट, पॉर। अन्ते थाई चुकियो अतुं अने पची आपडे प्राचीन भारतना महत्वन राजवन्षो पन अलक्ती भणशू जेमा आउसे श्रूंग राजवन्ष बराबा जे मौर्य पची असे साथ वाहन बराबार कुशान चालुक्य अने राष्ट्रकूट आमा पण जे साथ वाहन सामराज़्य अचे साथ वाहन सामराज़्य अतुं के जे हतु पित्रु सत्ता अत्मक समाज व्योस्था परंतु मात्रु सत्ता अत्मक एमा सामाजिक प्रभाव जवा मड़े चे पित्रु सत्तात्मक समाज वियोस्थानों मतलब पुरुषोनु प्रशासन चालतू होतू परन्तु दरेक राजाय पोता नाम नी आगड़ पोता नी मातानु नाम लगाड़ेलू होतू जमके गवतमी पुत्र शात करणी मराबर अने यगनाश ही शात करणी ए तमे फेमस नाम सामड़ेला आश ए बदाने पणशू अने पची आवेचे भारत नुँ विस्तार नी द्रश्टिये अने शक्ती नी द्रश्टिये सवथी मोटू सामराज्ये एडले के मौर्य सामराज्येनों समय समराट चंद्रगुप्त मोर्य महाराज बिंदुसार समराट अशोक आ बदा लोको कोणता केवी केवी पॉलिसीज है मने अपनावी मौर्य सामराज्येनों वही बटी तत्र कहीरीते काम करे छे एनना सामाजिक अने धार्मिक जे परमपरावset हती एशुँँअती ये समय नी आर्थिक परिष्थिति शुम अती जमके मौरिय सामराज्यना समय मा वर्ल्ड जीडिपी ना आड़त्रिष्ट का भारत पासे होता पची ए समय नी कलाओ जे बौध मठो बनावा मावि या गुफाओ बनावा मावि ए पची स्थापत्य, साहित्य, साइन्स एंड टेक्नोलोजी आ बद्धानू डीटेल मा आपने स्टडी करवानू थस अन्ने जो तमे भारतना विस्तानी द्रष्टिये और शक्तिनी द्रष्टिये सवती मोटा सामराज्यने भणी लियो छो तो एना पची आपड़ा माटे आवं आवे थे भारत नू सुवर्णा उगे महराज श्री गुप्त पची घटोट कर्श त्यार बांत Mहाराजा धिराज चंद्रत प्रथम भारत नानेपोलियन कहवात आजवा सम्राट ुड्र गुप्त पाची चंद्र समद्र गुप्त विक्रमादित्य महेंदरानीत्य कुमार गुप्त अने विक्रमादित्य सकंद गुप्त अब दाज गुप्त शासको ने आपड़े बनसु अने ए टाइमे वर्ल्ड GDP ना अड़ताली स्टका खाली भारत पासे असे तो ए समयना साइंटिस्टो ए समयना एकनोमिस्ट ए समयना साहित्यकारो राजा रजवाड एमना तमाम प्रकार ना युद्धो अने बद्धी जिचर्चा आपड़े गुप्त सामराज्जीना समयमा पण करवानी थसे प्राजीन भारत मा जेतला पण मुख्य परिक्षा सम्मंदित सवाल छे ए मौर्य गुप्त सिंदुखिन वैदिक आचार टोपिक माती वधारे प तो आँ बदा टोपिक ना आपड़े प्रोपर भण सुं मौर्य और गुप्त सामराज्यने समझिया बाद आपड़े जे नेक्स्ट टोपिक उपर जाशूं ए टोपिक से शेक्षनिक संस्थाओ ब्राबर जो प्राचीन भारत शुकाम बोवधारे शक्तिशाडी बोवधार सम्रुद अने बोवधारे पावर्फुल देखाये चे एनी पाच अनुँएक मात्र कारण शेक्षनिक संस्थाओ तो आमतो भारत नी अंदर बोवधी शेक्षनिक संस्थाओ थाई गई चे बराबर पन इमानी त्रोण आपड़ा सिलिबस नी अंदर छे कई छे आ त्रोण स तो जवाब आवशे तक्षशीला नालंदा अने वलबी आ युनिवासिटीज नी रचना कोणे करी युनिवासिटीज मा किटला विशयो भणावमा आउता आता अलग अलग गुरुओ कोण आता कै रिते काम चालतु आतु ए बद्धो डेटा आपने समझ्छु आनी विशेस् महायान बुद्धिजम केवाईचे नालंदाने तो ओक्सफवर्ड अफ हिनी आन बुद्धिजम केवाईचे वलबीन मराबर अने विश्वनी सवती पेली आने प्राचीन तम विश्व विद्ध्याले केवाईचे तक्षशीला नालं चाइनीज यात्रियो भारत मा आउसे आपड़ी अलग-अलग उनिवसिटीज मा बनशे ए टॉपिक ने पन समाच्छों बची नेक्स मुद्धा तरीके आवेचे कनिश्क जे कुशान वंचना राजा चे समराठ हर्श्वर्दन एने पन समाच्छों अने पची एक वाक्यमा लखेलू छे दक्षन भारतिया राज राजवन्शों अवे आचे दक्षन भारतिया राजवन्शों लख्या चे एमा कोण कोण आवे कया कया राजवन्श आवसे जवाब छे चौल सामराजिय चेर सामराजिय पांडिय सामराजिय चालुक्य सामराजिय राष्ट्रकूट सामराजिय अने चौल मा पण बे प्रका आपने जुआ मडशे एबन्ने आपड़ भणवाना थसे आद दक्षन भारती राजवन्श वह से अने एना पची आपड़ेश करिये छे मध्यकालीन भारत ना इतियास मा अने ए टोपिक छे दिली सल्तनक जेनी अंदर पन 5 अलग लग वन्श आवे छे गुलाम किलजी तुग सैदने लोदी एना पची आवे छे विजयनेग कर सामराज्यaja मा पण चार राज वन्श चे संगम वन्श चे सलुव वन्श चे तूलुव वन्श चे अनने अराविडू वन्श चे अने अवे ज्यारे आपड़े आद दक्षन भारत नी चर्चा करिये चे तो एक अन्या टोपिक जै दक्षन भारत ना इतियास मा बनवानों आउशे ए असे तग्रेट संगम एज संगम योग संगम साहित्य नी रचना एपन साथे साथे पूछाएचे बराबर अने पची आवेचे सिलिबस मा मुगल राज जिया बराबर आपड़ा सिलिबस नी अंदर बाबर्थी चालू करी बाहादुशा सफर सुधी आवता टोटल सोड जिटला शाह सो कोने जोईलेशू बाबर हुमायू अकबर जहांगी शाजा औरंग जेव बाहादुशा प्रथम फरुक्षियार जहांदर शाह रफियुद दोलार रफियुद दरजात मुहम्मद शाह एमद शाह आ आलम सेकेंड अकबर सेकेंड अने बाहादुशा सफर आज इटला शाह सको छे मुगल ना बद्धा न आपड़ जोशू एना पची नेक्स्ट मुद्दो छे भक्ति आंदुलन अनसुफी वाद भारत नू बीजू सामाजिक अने धार्मिक सुधार ना आंदुलन आंदुलन तो गुजरात ना मुख्य राजवन्षों मुख्य राजवन्षों मा कया कया आवे छे बद्धा नेखा बर शे के आपड़े मैत्रक, चावडा, सोलंकी अने वाघेला आ वन्ष ने आपड़े महत्वना गणिये छे आने आना वीशेत सवाल आवे छे घणा तो गुजरात ना सुवर्णयुग सोलंकी काड एना प्रश्न दर्रेक एकजाम मा जोआ माड़े छे जी पी एस योई चाहे स्टी आई ने एकजाम है तो आप बद्धा राजवन्ष ना शासको एमनू एडमनिस्ट्रेशन एमनी आर्थिक परिस्तिती समाजिक जीवन धार् इत्यक कला अनस्थापतिय आपड़ू आपड़े भणवानों था से मराबर सवाल पुछाए ने के मोठे राणू सूर्य मंदिर कोणे बनावियो भीम देव प्रथमे बनावियो अतु बरबर तो बस एज प्रकार नी तमाम चर्चव आपड़े गुजरात ना इतियास माट प्रवेश करेचे ए टाइमे गुजरात ना सुल्तन कोण अता तो आ त्रण माथी एक कैन अता त्यारे आंसर आवे मुजफशा सेकेंड बरबर तो भले सिलेवस्मा त्रण सुल्तानों की दाचे परन्तु आपड़े आ गुजरात नी स्वतंत्र सल्तनतना महत्वना आठ सु शुँखे चे डायमेक्स डायोनीसियस शुँखे चे एना पची नेक्स्ट आवे चे फाहियान त्यार बाद युएन संग बराबर सुंगयून इच सिंग ए बदा शुखे चे अल बरुनी शुखे चे इबन बतुता शुखे चे डुवाट एडवर्ड बार्बोसा एनालिसिस ए एनालिसिस ना आधारे जेते समय ना राजवन्षो केवा सारा हाता केवा खरा बता अब बद्धू प्रोपरली आपड़े आ टौपिक मा भणवानू तसे अन्या टौपिक माधी सवालो मेंस नी अंदर आवे चे प्रिलिम्स मान अथी आवता मेंस मान चे प्र प्रिलिम्स ओरियंटेड बरोडामा गायकवाडनू शासन अतू गायकवाड केरिता आविया ए पुछी शक्ये अन्ये महत्वन मुद्धो छे दवोकर करार जे जीपी एसी नी अंदर आरामती पुछता होए चे जो ए टौपिक ने पुण समझो जरूरी छे अंग्रे जो ब आपड़े शिवाजी एटले के छत्रपती नुपद अन्ये पेश्वा अब बनने प्रशासनिक पद ने समझो जो तम्ये छत्रपती ने राजा कहो छो तो पेश्वा जे शर्वात्मा नाणा मंत्री एता आगड जथा प्रधान मंत्री जेवुपद बनी जाये चे ए टोटल एना पची भोडा भाड़ा अंग्रेज़ो आवी गया शोडशोने आठमा एना पची डानिश लोको आविया शोडशोनेовор को अन्य पची आविया फ्रेंच लोको शोर। प्लस सर्वोच्चता माटे तेमनो संगर्ष क्या पांच माथी कई विदेशी जाती ए भारतु पर शासन करसे एमनो संगर्ष एटले गणाये चे दे ग्रेट कार्नाटिक वर्स कार्नाटिक युद्धो आउसे एनने आपने समझी लेशू पची बंगाड नी स्टोरी आउसे के पई बंगाड माँ प्लासी अने बक्सन युद्ध थाएचे अने भारतिय जे नवाबो अता एनू शासन हटी गयू अने अंग्रेज नू शासन स्थापित योजनानों स्वीकार करना सव थिपलू रजवाडू कई होतू हैदराबाद हैदराबाद ना शासकता जेनू नाम अतू सफदर्जंग आसफजा सेकेंड एमने 708 मा साहेकारी योजनान स्वीकार करना क्यो अतो तो ये बदू आपड़े डीटेल माँ समझ वानू थासे अन ये पची सर जोन्शॉर ये ये बेलेसली ये पची सर जयोजबारलो मिन्टो प्रथम मिन्टो प्रथम प्रथम पची हेस्टिंग्स येना पची M.Hurst पची विल्यम बैंटिंग एना पची ओकलेंड त्यारबाद एलन बग एलन बग पची नेक्स्ट आवे ये हार्डिंग प्रथम डेल हाऊसी अने कैनिंग आवर दा गवर्न जेनल छे एना पची andato Akamu achieveFlow जोंचे water avoid बिदोपची वाइसरोय आवे तो All नेयो पची आवे Northbrook, Northbrook पची Litton, Litton पची Rippon, Rippon पची Dufferin, Dufferin पची Lansdown, बराबर यना पची Elgin second, यना पची Karzan, Karzan पची Minto second, यना पची Harding second, यना पची Chamsford, यना पची आवसे Reading, Reading पची Irvin, Irvin पची Lynn Lithgow, यना पची आवे Wevel, Wevel पची Mountbatten. तो आथ तमाम, गवर्न जनल, तमाम वाईश्व, यना समय मा कई-कई प्रकानी घटनाओ बनी एनी डीटेल चर्चे आपड़े साथे करवानी थर्षे. नेक्स्ट टॉपिक तरीके आवेचे भारत मां ब्रिटिश सासनी स्थापना आने विस्तरण 757 प्लासी ना युद्धती 856 वाचे अंग्रे जोय शूं करियू. येमनी विस्तारवादनी नितीयों कहिं हती, युद्ध संधी युद्ध निती शूं हती, वराबर वाइट मेंस बर्डन पॉलिश शूं हती, वराबर नेत्यार बाद तोन प्रकानी टेक्सेशन सिस्टम, लेके कायमी जम्मंदी करपत देती, रयत वाडी महालवाडी करपत आने यंद्धा संसेट लो कई रिते काम करतो होतो ए बद्धानी डीटेल आपड़े जोशू आर्थिक शोषन भारत नो कई रिते थायू ए आई आती तमें समझीशो कोछो भची आवेचे 157 नो स्वतंत्रता संग्राम एनो उद्भव शुकाम थयो एनो स्वरूप केवव अत तो त्यारे एक बीजी बावत ए साथे साथे पणियाचे एचे अलगलक एक्ट अलगलक काईदा 177 तोत्येना रेग्योलेटिंग एक्ट थी चालू करी ओगणीशो सुड़तल इसनो इंडियन इंडिपेंडेंडेंस एक्ट सहीत ना टोटल सोड काईदा भणवाना थाएचे वे आपणियम थाए के इतियास मा काईदानू स्थान सुँछे आप बंधारन नो इतियास थेई जशे अने आ काईदाना आदार इतियास तमने समझावा मागेचे के जे भारत देश जे राजा रजवाडानो देश हतो ए स्वतंत्र थाया पच्छी लोक्षाही मुझवनो देश केरीते बड़ी गयो ए आप टोपिक समझाव शे पचि ओगणिश्मी सदी मा भारत अने गुजरात मा थायला धारमिक अने सामाजिक सुधारना अंदोलन तण तण वकत आपड़ा भारत मा सामाजिक दारमिक सुधारना अंदोलन था जुआ भारत नी अंदर समाजमाह रिवाजोण खुटावाहisey वाकों राकों बारत अने विदेश मां भारतिये क्रांति कारियों न त्रोण फेस चे अधार्सों ने हो थी 1910, 1922, 1932, 1922, 1922, 1922 चेतालीस चेमां आपने महान नेता सुभास चंद्रबुष अने आजाध हिंद फोजने पाण साथे जोई लेशु बराबर अनुशीलन समिती, धाका समिती, भगतची, सुख्दे, राजगुरु, जतिन दास, बटुकेश्वदत, चंद्रशेकर, सीतारम, तीवारेडेकर, चंद्रशेकर आजाध आ बदा करांतिकारी भारत मा करांतिकार से, तो मदनल, डिंगरासाइब, विना एक दामोदो सावरकर, श्यामजी कुष्ण वर्मा, मैडम बिखाई जी कामा, गदर पाटी ना तमाम नेताओ, आ बदा लोको विदेशो मा करांतिकारी प्रवृत्तिकर चे, तो ये ना शया जीरौ गाहेकवड आवे, तो राजकोट ना लाखाजी राजावे, वावननगर ना भावसींजी आवे, तक्तशींजी महरा जावे, अलग-अलग जे महान राजावो थेईगिया, एने पना आपड़े बन सुधार ना कामकरिया आर ता. पची गांधी जी आउश, एमना विचार, सिद्धान, जीवन दशन, महत्वना सत्यागर, कया कया, खेडा, बोर्षत, बार्डोली, धरासना, धोलेरा, राजकोट, लीमडी सत्यागर आ बदा सत्यागर होने आपड़े डीटेल मा बणशू, क्या सत्यागर ना कारण शू, एमा अघटना हो कई बनी, एमा धर पकड़ थेई, कोणी थेई, शुकाम थेई, अन्य अंते परिणाम शू आपियो पची भारत मा राष्ट्रवाद न उदाई अन्य एना जवाबदार परिबड़ो अन्य भारती राष्ट्रिय कॉंग्रेस ना कारिय अड़ासो पंचियासी ती अगणीशो ने वीश सूथी मा भूमी का, सदर वलबबबाई पटेल ए शुन काम करे चे तो के जुनागड हैदराबाद अन्य जमू काश्मीर सहीत ना बीजा पांसो ओगण साइट एले के टोटल पांसो बांसाट रजवाड अन्य जोडी दे चे एक काम पन आपने समझवानू थाशे पची डॉक्टर भीम्राव अम्बेड कर साइब तेमनू जीवन भारत ना बंधार अन्य घरतर मा यमनू योगदान आजादी पची भारत देश मा राज्यनू पुना गठन अन्य महा गुजरात आंदोलन एनी अगत्यनी घटनाओ तो आ बदा जे टॉपिक छे ए आपड़ जे शरू थाई चे क्या रहे 1st of August थी अन्य आ लाइव बेच पण छे ऑफलाइन आऊए तो ओफलाइन पण तमे अधिकारी बेच मा जोडाई शको चो ओनलाइन आऊए तो ओनलाइन पण जोडाई शको चो ओनलाइन नी अंदर तमें जो विथ माटीरियल जोडावा मागो तो 1399 रूपिया मां जोडाई शको चो विदाउट माटीरियल जोडावा मागो चो न वजाण जोडावा मां जोडाई शको चो बेनेफिट काया काया मण से तो भई चवद जिटला विशयो तमने टोटली बणावा माम आऊ से एक्सपर्ट फेकल्टीस द्वारा लाइव ल शके मराबर पण दरोजना बेक लगना लेक्चर तो कंफर्म जे आगर तमने एडमिनिस्ट्रेशन शेडियूल अन टाइम पर्फेक्टली मोखली पणापे चो मराबर पची रेकोर्डे लेक्चर तमें जोई शको चो मानों के आपड़ा कोई सामाजीक प्रसंगता त्यहव कारने आपड़े एक दिवसनों लेक्चर चुकाए गयो तो कई वान्दोनी तमें ए लेक्चर ने रेकोर्डेट फॉर्म मां फरी पाचो जोई शको चो पीडिएफ मटीरियल अमें आहीं जेके पण लखता आशू भणावता आशू ए बद्दू तमने पीडिएफ मटीरिय अने इंटर्विव गाइडन्स पन रेकोर्डेट वीडियो सुरूपे मटे चे मोक इंटर्विव रेकोर्डेट वीडियो सुरूपे पन मटे चे अने आखी बेचनी वेलेडिटी डोट वरशनी वेलेडिटी तमने आपफ़मा आवे चे टू बी वेरी प्रिसाइज एकदम सचोट दरेक विशय नू नौलेज बराबर साथे साथे ए विशय ना फेक्चुल डेटा अने एनलेसिस बनने डाउट सॉल्विंग सेशन पन आवी शके अने डाउट सॉल्व कई रित थाई शके मानो के हूँ इतियास बनावता हूँ तमने डाउट थाई हो कि वेलेसली नी सहायकारी योजना डीटेल मा समझाओ साइब ना समझाणी तमें एक वकत समझावी ना समझावी तो कई वांदोनी तमें चैट बोक्स मा लखी शको तमें चैट बोक्स मा लख्षों हूँ बीजी वकत समझाई देश मराबर अने अथ्वा चेटला पन फेकल्डिस जेरीते बनावेश है अमे क्यारे पन सवाल ना जवाब देवा मा अटक्षू नहीं हाँ पन एना माटे तमारे सवाल करवा पड़ से ब्राबर अने हूँ मारा माटे एटलू सोटा का कहिशो को कि तमें मने एवो सवाल पुच्छो ने कि अखी पोत ड़ी केम नता पेरता आ लेवल ना सवाल जे क्यारे एग्जाम नती हाँ ता पड़ जवाब देवा मां अमें लोको तयार चे तमें मने 500 सवाल पुच्छो अथवा एकत सवाल रिपीटेटिव मोड मां 500 वकत पुच्छो तो हुँ बद्धाना जवाब आपीश कदाच मने कोई सवाल नो जवाब नहीं आवडतो होई तो हुँ ए सवाल लखी नाकिश अन्ने ने तो आ बेच मां जल्दी मां जल्दी जोड़ाई शको तमें जो तमें एंडरोइड यूजर चो तो गूगल प्ले स्टोर मां थी तमें लिबर्टी केरेर एकेडेमी नी एप्लिकेशन डाउनलोड करी अने मां अधिकारी बेच मां जोड़ाई शको चो पेली ओगस्तिया बे चालू करिया अने धाट इस मार्य सामराज्य भारत नू विस्तार नी द्रष्टी अने शक्ति नी द्रष्टी जो सवती मोटू सामराज्य बनेलू छे तो एचे मार्य सामराज्य बराबाण हवे जैरे मोर्य सामराज्य ने शरू करवा जायें ने तो एना मते त्रण लोको बहो महत्वना ज़ी काया काया त्रोन लोको तो सवती पेला व्यक्ति तरीके आवे छे आचार्य चानक़य जो अ महान व्यक्ति नहीं तो मौर्या साम्राज्य क्या रे अस्तित्व माजना आवात तो किंग मेकर ने तमें लावी दीता हवे विलन ने लावो जरूरी छे तो ए कोण छे तो के नंदवंशना राजा धन नंद अने जे मेन विलन छे एतो आवी गयो पण एक साइड विलन होए अवे आ साइड विलन पणिशने जवाब आउसे एलेक्जांडर साइड विलन छे कई रिते पई तो Shell ए बौल्रे भारत पराकरमण करें तो उत्तरपस्टिम भारत एटोटल अठ्यावीज जेटला राज्यमा विभा जीत्मेर अठ्याविश जितला राज्या मराबर पन एलेक्जांडर ए अठ्याविश राज्या ने जोडी दिदा आने गांधार कामबोज बे मां कन्वर्ट कर दिदा अने त्यां ग्रीक लोक नुशासना आवी गयू एड्यूमस आने पैथन नुशासना आवी गयू तो अहिया हीरो च संद्र गुप्त एक युद्ध कर से अन बधू जिती जैसे तो आ भाईस है बे एटली मदद करी दिदी आपड़ा हीरो ने विलन धनननने शू नुक्सान पहुंचाडियू तो एलेक्जांडर ना आक्रमनना लिदेज चानक्या धनननन पासे मदद मागवा गया हता अने ध अने धनननन्दनो नाष्ट रहे होतो तो मुद्धो एचे के धनननन्दनी सेना ताकत्वर भले अती धनननन्दनी सेना नी वीक्नेस इस्चू छे आ बधी इन्फोमेशन एलेक्जांडर ए पोते पन प्राप्त करता हो चे ने एना आधार चंद्र गुप्त ने खबर पड़ सो मुख्य विलनने नवडो पाडवामा साइड विलननो पन थोड़ों कन रोल छे तो भणवानू चाल करिये मोर्य सामराज्यी मां सउथि पिला आपड़ ए समझाजवू चोई ये के मोर्य सामराज्येना कैया कैया राजय महत्वना चे कोने याद राखवाना कोने भुली जवाना अने कया राजानों क्रम शून छे ब्राबर तो सउथी पेलावेला आवेचे चंद्रगुप्त मौर्या एमने फरज्यात तमारे याद राखवा पड़ से ए आ वंशना स्थापक छे एना पचे आवेचे महाराज बिंदुसार अने त्यारबाद आवेचे समराट अश से मराबर अन्तिम ब्रुहद्र थमारिया क्लियर आरी तेथाईचे चल्ड हवे एक संस्कुतनों श्लोक छे एकम हन्यान्नवा हन्यादिश उक्षिप्तो धनुष्मता प्राग्ने नतू मती एक्षिप्ता हन्याद्र भर्गतान पी इटले के धनुर्धारी के धनुष्य से स तो बुद्धिमान व्यक्ति के द्वारा किया हुआ बुद्धी का प्रयोग गर्भस्थिस्त प्राणियों को भी नष्ट कर देता है। तो बुद्धी शाडी जो आँ श्लोक मा केवाश मांगे चे के धनुर्धर धनुष्मान वाड़ो व्यक्ति एक तीर छोडे चे तो कदाच ए तीर थी कोई पुरुष के प्राणी के पक्षी कोई मरी पन सक्या थ्वा ना पन मरी शक्या चांसेस तो 50-50 चे परन्त परनक के आपने केचे अर्थ शास्त्र नी अंदर ब्राबर चलो पेलो पोइंट वही मौर्य सामराज्य विशे नी माहिती आपने क्या क्या थी प्राप्त थाई चे तो एनो सिद्धो आंसा चे काउटेल यनू अर्थ शास्त्र तो जबाबावेच्चे भातिक सुखाकारी विगनान भावतिक सुखाकारी तमें तमारा जीवन मां कई रिते सुखी थाई शको छो कई रिते अन्य अलग अलग वस्तो प्राप्त करी शको छो एक राजा छे एनो एने सुख क्यारे मड़े सामराज्य मोटू थाई प्रजाने सुख क्यारे मड़े ज्यारे राजा टेक्स कुछ हो лишь 3 सुख यह र blood I were you harder है आप ढ़ज्णी डीटेइल अर्थशास्त्र मयं पीश काया काया हता administration कही रित चालतू हतू सेना नी व्यवस था army administration मरबच चतुरंगी नी सेना हती भूमी दढ़ अश्वदढ गजदढ रथदढ नौकादढ अलग चालतू हतू गुप्त चर्विभाग अलग थी चालतू हतू एक कही रित हतू एनी रचना कही रित करी संपुण मा अर्थ्य शास्त्र मा चे अन्य अर्थ्य शास्त्र कोई एक पुस्तक नती पंदर पुस्तकों न समूझ जे मा प्रथम पांच पुस्तकों मा आपने आंतरीक प्रशासन इंटर्नल एडमिनिस्ट्रेशन इंटर्नल सिक्योरिटी करित वतारी शकाई एनी चर्चा करी छे बाकी ना बीजा आठ पुस्तकों मा अन्य विशयों इंटर्नाशन रिलेशन्स ए बधू आपेलू जे अन्तिम बेभाग मा अन्य तमाम विशयों नी माहिती आपने जवामा सामाजिक जीवन धार्मिक जीवन ए बधू कोईपण राजवंश ने आतमे जानव मागता हो एना ओथेंटिकेट सोस जोई है बर एल फेल पुस्तकों माथी इतियास नहीं चाले ओथेंटिकेट सोस नो इतियास वांचो अन्य जवाब लखो तो एस सारो अन्य साचो पड़ तो अर्थ शास्त्र नी अंदर आबदी डीटेल छे अर्थ शास्त्र ना रचनाकार विश्णुगुप्त काउटेल या चानक्या छे चानक्या नी सर्खामनी एटली ना एक बोव मोटा पॉलिटिशन निकोलो मेक्या वेली साथे करवा मा आवेली आती आर्श्याम शास्त्री द्वारा 1905 मां अर्थ शास्त्र पुष्टक ने शोध्वा मां आवियू चे पांडू लिपे 100 रुपे प्राप्त थईवा तो आ पुष्टक मां राजानू जीवन कर्तव या लखेलू छे राजा ए राज रिशी जेवो होवो जो ये वट इस दा पॉलिसी ओफ राज रिशी रिशी एकदम सादू जीवन जीवे छे एने कोई पोतानी व्यक्तिक दिछा न थी होती राजा पन एवो जोव जोए पॉम्पेंशो करवा वाडो नाई प्रजाना कल्यानू विचार करवा वाडो उत्तम प्रकानि प्रशासन व्यवस्था कैरीट चलाen वियुध कूट नीति राजनीति मुझसादी गीरी कैरी सकरवी युद्धनी विवित कला प्रशासनी काइदा केदीयों साथे केवो व्यभार करो करव स्थाकरी राखवी कर व्यवस्ता माटे चानक के लखेलू छे के एक राजा एनी प्रजा पासेती केटलो कर लई सके तो जवाब एवीरीत लख्यों के जेवीरीत एक मधमा की एक फूल माती रस चुशी लेचे एट लोज कर दरेक राजा पोता नी प्रजा पासेती लेवो जो ये कहवानू तात परिया शुण छे आँ एनालिसिस थेई मरबर कहवानू तात परिया एचे के मधमा की एक फूलो माती रस चुशी लेचे तो एनू पेट पन भराई जाए चे औने फूल ने नुक्सन नथी पोंचतु एवीरीत राजा आये एरीत टेक्स लेवो जो ये प्रजा पासे ती जेति करने राजगोश्मन पराए जाए और प्रजाने कर वधारे लागे नए तेक्सेशन सिस्टम वधारे डीटेल आपडे नॉर्मल लेक्चर जेर आऊसे त्यारे एमा आपड़े वधारे पण सो सिंचाई खेती खान खनी जमंत्राले कही रिते काम करे किल्ला क बढ़े वेपार मां उत्पादन कियारे वधार गटाड़ो जासुसी विभाक करे रिते काम करे चे यह बद्धी चर्चा अर्थ शास्त्र मा छे जानक्य विवादास्पत विशयु पर पन बहो बोले चे केवा केवा विशयु के केवा संजोगों मां तम्ये परिवार्ना पत्या करी शको बरबर एसे गौवमेट ओफिसर जया रहे तम्हें अधिकारी बनो चो त्यारे बोवबदी सीक्रेट माही तीओ सीक्रेट फाल सीक्रेट डॉक्यूमेंट्स तुमारी पासे आवेज है तो एसे गौवमेट ओफिसर आ बदो डेटा तमारे गुप्त राखवान बरबर माता, पिता, भाय, बेन, पती, पत्नी, बाळको, कोई ने पन आ डेटा नथी बत्ता वनों एटले जो गणा बदा सरकारी अधिकारियों ना एक मोबाइल फोन एवा होई कि जेनो आईडी पासवाडे फक्त एनीज पासे होई ना एना पत्नी, कोई पन ए फोन ने ओ गवर्मेंट डेटा उपर खाली गवर्मेंट ना अधिकार से बीजा कोई नो ने एवा संजोगों मां मारवा पड़े जो आपड़ा परिवार माती कोई आवो डेटा लीक करी नाके तो मारवा पड़े हमने देश द्रोहना काम करे आपड़ा परिवार माती मारवा पड़े गुप्त चरोन करिते सुरक्षा राखवी गुप्त चर तंत्र करिते चलावू कया समय संधी करवी जोए युद्धमा कया समय संधी तोड़ी नाखवी जोईए मंत्री उपर पण क्यारे जासुसी राखवी जोईए अब बद दो डेटा चानक्य अर्थशास्त्र मां आपे च हवे मौर्य सामराज्य निमाहिती अन्य कयास्त्रोत मां थी मड़ी शके तो त्यारे बहुँ सिंपल जावाब आवे चे अपड़ी पासे मैगस्थनिस मैगस्थनिस नूँ पुस्तक चे इंडिका अथ्वाईने घणा बद जग्या इंडिकेरम तरीके पन उडखवामा आव परन्तु इंडिका पुस्तको पर्थी अन्य ग्रीक लोकोई ग्रीक इतियास्करो जेमके डिडरो, स्ट्रेबो, प्लीनी, एरियन ए लोकोई पुस्तको लख्या जे अन्य ए पुस्तको अवेलेबल जे ले ए पुस्तको नाधार आपन खबर पड़े चे के इंडिका माश्य लखेलो जे जी पीएसे प्रण्स बेजार ओगनीशनों सवाल अतो के नीचे ना विदानों जणावो, स्ट्री नीचे ना विदानों चकाशो, साचा विदान जणावो, के इंडिका पुस्तक सम्मधित कई विदान साचु छे, बराबर, तो एमा आ डेटा तमने मदत करी द के अटरज अंत पूर्व मा के येटर जे आत्या अता, एना राज दूत छे महगस्तनिस, भारत मा क्या आवया आत्या, था 3404 इस्वी सन पूर्व मा मैं estas भारत मा आवे थे, चाने 29 different English पाँच वरष्ट सुधी मौर्य सामराज्य मा रहे चे जमा आठ मैना ए पाटली पुत्र मा रहे चे अने ए आखा पाटली पुत्र नूँ वर्णन पन करे चे आपने मुद्धो जोय तोन विदेशी यात्री अने ना वृत्तांत आ एनो एक बेस एक्जांपल एमने पाटली प पुत्र आठ माइल ना वी स्तार मा फेल आयलू छे अने में एडले के मैगस्तनी जे पृत्वी उपर जे जे जमीन उपर मानाव सब्व्यता वसेली छे तमाम सब्व्यता हो जोय चे एक ग्रीक सब्व्यता यूरोप थी आवे चे मराबर एने मिस्र सब्व्यता इजीप्त पन जोय उए अतु एने मेसोपोटेमिया पन जोय उए अतु एने चाइनीज सब्व्यता ने भारतिय सब्व्यता पन जोय उती पन में आवडू मोटू शहर आखी पृत्विय पन नती जोय उए मतलब पाटली पुत्र वस द लार्जेस्ट सिटी ओफ एन्शेंट इंडिया एन्शेंट वर्ड पन कही शको मर्य सामराज्यन समयमा विश्वन सवती मोटू शहर पाटली पुत्र आतु एवु किदू छे के पाटली पुत्र शहर नी चारे तरफ उँची उँची दिवालो बनावेली छे अने ए दिवालो मा आठ जग्याय उँचा उँचा लाकडाना दरवाजा बनावेला चे प्रवेश द्वार चे प्रवेश द्वार ने खोलवा माटे बे हाथियोनों उपियोक करवामा आवे चे अने जारे प्रवेश द्वार खुले चे अने मानसों वेपारियों बधा अंदर आवे चे तो पशु अने बांधवाना वाड़ा अलग आराम करवानी सगवडता हुए छे अने तिया वैद्य ने पन बेशाडवामा आवेला छे लेको कोई खायल व्यक्ति होए फर्स ट्रेड जोती होए तात कलिक मनी जशे अने आवड़ा भव्य शहर नी वच्चे समराट चंद्रगुप्त मौर्या नो भव्य राजमेहल छे ला राजाने इच्छा मौजबना दर्बार मां जेते दिवसे दर्बार नू आयो जन थाए छे राजाने बगीचानों सारो एवो शोख छे अने बगीचानी वच्चे तड़ाव बनावेलुचे जे आरस पाहान थी बनेलुचे अने अमा देशी विदेशी माचलियो जोवा मड चे एमाचलियो ने भोजन करावा माटे एमने साचवा माटे दास दासियो तत पर होई छे बगीचानी जे दिवालो उपर कोतरणी काम करवामा आवेलुचे एमा जे प्राणी पक्षी नू कोतरणी काम चे एना उपर चांदी नू परत चड़ावामा आवेलुचे अने जे मैगस्तनी जे आ पुस्तक नी अंदर भारतिय उप महादीपनी भुगोड नी चर्चा करी छे, जमीन नी चर्चा करी छे, आबोहवानी, वनस्पती, प्राणी, अने प्राणीयों मा पण खासको नी चर्चा करी तो कि आथी अने घोडा नी चर्चा करेली छे पची उत्पादन प्राणालीयों भारतना अलगलक उध्योगोणी चर्चा करी छे, अने समाझ वियवस्थानी चर्चा करी छे अने महान लोक कथानी पन चर्चा करी छे, मैगस्तनी जे शेवलके छे किए भारत ना लोको ए भगवान करश्ण न भक्तो छे अने उच्च नैतिक तामा माने छे आनो मतलब एथ हयो के भले मौर्य सामराज्यना समय मां बुद्धिजम जैनिजम नो प्रभाव आपने जुआ मड़तो हो तो भारत मां पान मैजोरिटी लोको स्टिल कया धर्मने मानता आता वैदिक धर्मा हिंदु धर्मने सेल्युकस निकेटर ना राजदूद भारत नी यात्रा करी अने आ पुस्तक नी रिचना करे छे मराबर आ पुस्तक अत्यर अस्तित्वमन नती पन डिडेरोस जे एलेक्जांडर ना भारत आक्रमनी वाद करवा वाड़ा लेखक इतियासकार छे स्ट्रेबो जैने भारत तीरा सिद्धान्त धरावता लोको छे आर्थिक रिते अत्यंत सम्रुद्ध गणा वेला छे वर्ल्ड जेडीपी नो आड़त्री स्टका खाली न खाली मौरिय सामराज्ये पासे हतो अने एवु केवामा आवियू छे मैगस्तनिजना इंडी कामा के बारत ना लोको एक क्यारे दुषकाड नती जोया नो मतलब सुन के चंद्रगुप्त मौरिये जयारे शासन हात मा लिदू तो भारत नी जे नदियो हती एने एक बीजा साते जोडी दी जेना काने वाटर डिस्टिब्यूशन सिस्टम पाणी वित्रण व्यवस्था एटली सारी बनी के दुषकाड पन तेम चता खबर ना पड़ी खेतरो मोटा आने लीला छम चे अने जयारे युद्ध थाई चे ते समय पन खेतरो थी दूर लड़ाई-लडवा मा आवे चे अने आथी भारत मा खावा पीवानी वस्तुओ भरपूर मात्रा मा होई चे आ शब्दो मैगस्तनिस ना चे जे भ और ये सामराज्जीनु वरणन करो अब दो डेटा लगपनों थाई अने अजी डेटा अपी बाकी है जो हिए मैगस्तनिसे भारतिय समाज ने साथ भागमा विभाजित करे लो अतो एटले के वैदिक सब्यतान समय नीजे चतुर वरणाश्रम व्यवस्ता आती चतुर वरण नी व्यवस्ता आवी चुकी है थी ध्यान राग जो धर इस वेरी बिग डिफरेंस बिट्विन वरण अने जाती जाती अने वरण मा घणा बदा माहानु पहो एव केचे के जाती वरण एक जता हकीकत मा एव ना थी वरण ने कोईपन व्यक्ती पोता नी मर्जी मुझा बने गम्मे एटली वार पोता ना जीवन मा बदली शकता आता जारे जाती बदली शकाए ने कास्ट बदलवानू कोई सर्टिफिकेट ना थी जो कास्ट बदलवानू सर्टिफिकेट होत तो लो मेरेज करवा वाड़ान जलसा होत मराबर इंटर कास्ट मेरेज प्रोब्लेम आव अने वर्ण व्यवस्थामा आंतर वर्ण लगन पन थता आता सामलों अनुलों प्रतिलों मेंनु बेस एक्जामपल चे आपदू वैदिक सभ्यतानों एक नानो भाग चे जे मौरी सामराज्य साथे पन जोडाया लो चे तो साथ वर्ण अत्वा साथ भाग मा विवाजित करिया शुरमया अन जोडिक टा और लो चे आता सीं मौरी साथ सामलों पन आत्यों कांते पुज़ों जोडुके त्रीजा शिकारी याने पशु पालो को एलावे आपड़ा मनमा सवलू बुदाई के बैई सम्राट अशो के तो शिकार करवा उपड़ प्रतिबंद मुखेलो अतो तो अहीं जवाबे आपीश के गाम के शहर मां कोई जंगली प्राणी गुसी जाए जंगली प्राणी ने आपणे मारूतों पड़शें दो येना माटे ओफीशिल शिकारी योँ उथा वन विभगना अधिकारी कई शको नेक्स्ट चेक कारीगरो ने विपारियोन वर्ग पांचमों सैनिकोन वर्ग छट्थो प्रशाशनिक अधिकारियोन वर्ग साथ मों गुपते चरनों वरक औने राजा ना अंगराग्शक सेनी को नुवरक साथ वरण ना लोको होता के ऐक मारी सामराज्यन सम्माइ मा भारत मा रहता हूता पाऍपते होई छश्यकिले जो यह सम्राट चंदर गुपते मारी ऐकाईते राजा बन्ने चुर्स encryunda यामनी स्टोरी शरू करि यानि पेला चानक्या बेला मन 15 एक वाक्या मराबर ए संस्क्रित बाराबर पण मने अंग्रे जी माँ फोटो मडेव अंग्रे जी म थे नाut feature यह मने विछारून के चानक्या अंग्रे जी बोलता है याननता बोलता एजुकेशन is the best friend- an educated पर्शन इस रिस्पेक्टेड एवरिवेर, एजुकेशन बीट्स दब्यूटी एंद यूथ, शिक्षन, शिक्षन ए तमारों सौथी मोटो मित्र जे, जे व्यक्ति शिक्षित होई छे, ए व्यक्ति दरेक जग्या सन्मानने प्राप्त थाए छे, अने शिक्षन एक कोने कोने ह सुוניםतरता ने पण हराइ शक्येचे, युवानीने पण हराइए देछे, बराबर, एजुकेशन और गनान आँ एक्विस्मी सदी छे, गनान नी सदी छे, नोलेज नी सदी छे, डेता नी चथे, जेतलो गनान, जेतलो डेटा आनीं अंदर से एटलास तमेवदर सफ़ण गना कि अधा आजे बीजो फोटो छे येशुँ छे आ मौर्य सांराजिय तम ने देखा हले ची सुजु पर पर खुरासान बदक्षने बदा सामंती राज जी ओता एले अलग कलर माझे अलग कलर माझे ब्राप्त करवाना तो कोटेलियन अर्थ शास्त्रा पची जुनागर नों शीला लेखाने अशोक सम्राट ना शीला लेख जे अलग अलग भाशा माझे ब्रामी खरोष्टी एर्माइक अगरीग भाशी बद धर्मना पुस्टकोचे अशोक वदान दिव्यवदान दीप वन्षम महावण्षम भाशी महगास्टनेस नुँ इंडिका सुद्धाशंत टड़ाव हेम चंद्राचारि नुपुस्टक चे परिशिष्ट प्रावर्तन विशाखधत नुपुस्टक च दशकुमार चरितम अने बाण भट नू पुस्तक चे कादंबरी बराबर बौध धर्मना त्री पिटक सुत्त पिटक विने पिटक अभिधम्म पिटक एमा थी पन मौर्यनी माहिती मड़चे नागसेन बौध साधुनू पुस्तक मिलिंद पनो मिलिंद ना प्रश्णो एमा थ पुस्तको चे संगम साहिती ना पुस्तक चे अहनानूर पुर्णानूर आ बद 10 रोत माथी आपणने मौर्यनी माहिती प्राप्त थाएचे अन्या गुफा लेको राज तरंगेणी महा कभी कलहन्नू राज तरंगेणी पस्चिवना इतियास्कार जस्ट्रिन ना लेख माथ मौर्यवंश ना समयिमा महत्वना नगरो काया काया हता तो पाटली पुत्तर जे मुख्य राजदानी यती आसि वाई कउशामभी उज्जेन तक्षशिला ए महत्वना नगरो अता अने एक्चुल्मा मौर्यवंश क्या थी बिलोंग करेचे मौर्य कोण छे एना माटे अलग अलग-अलग अलग धर्म पन अलग-अलग मत आपेचे जह के बॉध मत एहु कहेचे के सम्राट चंद्रकुप्त मौर्या क्या साते सबंधर आवेचे शाक्य कोड़ सातेनों सबंध मतलब शुँँ तो एनों आणसरेचे के एक स्टोरी छे बुद्ध चरीतम मां पेलेचे एक वखत गौतम बुद्ध ए मगध महा जनपदनी राज़दानी राजग्रिह शहर मा गया हाता अने ए समय राजा आता बिंबी सार जेमने गौतम बुद्ध नूचीत स्वागत करियो शिश्य बन्या साथे बन्ये प्रवचन सांपडे छे मतलब गौतम बुद्ध प्रवचन करी शक्यान पची तमे विदाई लई शको जो तो गौतम बुद्ध ए राज़ग्री शहर मा फरता आता अने एनी पासे ज्यारे ए सिटी समाप्त था तो तो पची जंगल अतु बरबर जेया जंगल मा पची गौतम बुद्ध ने इना शिश्यो जवाना आता तो जंगल नी पासे खुलु मेदान तूजिया ना मोटा बाड को रहाँता अने गौतम बुद्ध ने एमना शिश्यो ए आखू नगर फरी ने पची मेदान तरफ आऊता आता गौतम बुद्ध नी आगड एमना शिश्यों चालता आता जेमा मुख्य शिश्य आनन्द पणता तो आगड बाड को रमता तो आनन्द जाये छेने बाड कोने के चेके बाड को तमें थोड़ा साइड मा उपराई जा अमारा गुरु दे उपसार थे जे पछीरम जो तो बाड को रता जे साइड मा उबाता एमने पणे क्वेश्चन थयो के अमें गवतम बुद्ध ने शुमा आपिया तो त्यारे एने आनन्द ने किदू के तमारा गुरु ने बधा लोको केम अलग-अलग वस्तु आपे चे तो आनन्द एव किदू के वै संतो महंतो ने तमे जो फड मड़े इन फ्यूचर तो आ बन्ने बाड़कोने पण थयो के अपने पण दान आपूछे परिणाम स्वरुपे आ बन्ने जे बाड़को हता ए आम गुचवाया के आवे आपूशू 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 गवतम नजी कावता हता बन्ने बाड़को ये आ और आगण वधी गया। त्या बाड़को गवतम्भूदे ने केश्यों के साधू मारा जुबार हो। अमारे तमने दान आप पूछे। गाउतम्बुदे बाड़को ने आगण लापिया आने पूछ बोल बेटा सुन दानमा आपिस तो बने बाड़को नीचे वड़ी माटी लेचे अने माटी केचे क्या में माटी दानमा आपियेचे गाउतम्बुदे पोतानों कमंडड आगडवधारियो और माटी एमा लएली थी एनों स्विकार करियो बने बाड़कोना माते हाथ मुखे आशिर्वाद आप्या आने पची गाउतम्बुद और इमना बदा शिश्यो आगडवधी गया जारे गाउतम्बुद ने इमना शिश्यो जंगल मा आगडवधा आता है तो ए टाइमे आनन्द गाउतम्बुद ने पुच्छिऊ के साइब गुरुदेव तमे कमंडड मा भोजन नी वस्तू लिथी यती और छेले तमे कमंडड मा शू लेली दू तो के माटी तो सवाल एचे के भोजन बगड़ी नहीं जाए तो गाउतम्बुद ये थाड़ी मगावी अने कमंडड उन्दू करियू तो माटी ना देखानी येमा भोजन अज़तू एडले के गाउतम्बुद ना तेज थी एमनी शक्ती थी जे माटी यती ये भोजन मा कनवर्ट थे मराबन ओके त्यारे गाउतम्बुद ये आनंद ने एव किदू के पेला बे बाड़को हता ने ए मने जे दान आपे छे ए दान पची एमने कोई वस्तुनी इच्छा के आशिरवाद नी इच्छा के एवी कई नती ए बने निर्दोष बाड़को हता जे बस खाली दान आपे अन्य एमने माटी नुदान आपे छे एले इन फ्यूचर भविश्यमा आज बनने बाड़कों नो पुना जन्म फरी पाचो भारत उपर तासे अन्य आप बनने बाड़को आप भारती ये भूमी अटले के भारत नी माटी ने एक कर नाक्षे अने ए बनने बाड कोनों जे पुना जन्म थोयो ए माना एक व्यक्ति एटले चानक्य और बीजा व्यक्ति एटले समराट अशोक अने अशोक ना दादा को तो के चंद्रगुप्त मौरिय बराबर आखी चर्चा केमा कर लिछे बुद्ध चरीतम्मा बराबर एटला माटे बौध लोको एव माने चे के चंद्रगुप्त मौरिय एशाक्य कुड साथे सबंधरावता आता अने एनी साथे पनेक अन्य लोजिक तमना आपने के गौतम बुद्धुनों जन्म कैयास थाडे थायो लुम्बीनी वन कपिल वस्तु राज्य आधुनिक नेपाड अन्य चंद्रगुप्त मौरिय नों जन्म पन कैयास थाडे थायो पिपली वन आधुनिक नेपाड बराबर एटो आपने कोईंसिडेंस चे जैन लोको एव कैयाचे के नेपाड ना विस्तार मा जे मोरिय जन्जाती ना लोको रेता था एमा थी मोरिय लोको आवेचे ब्रामणों एव कैयाचे के मोरिय ए शुद्र कुड माथी आवता आता केम कनके महापद्मनंद शुद्र कुड माथी आवेचे एटले महापद्मनंद नुस डायरेक्ट कनेक्षन कोणी साथे चंदरगुप्त मौर्या साथे महापद्मनंद ए चंदरगुप्त मौर्या ना दादा थाएचे ग्रीक लोकोंने भारतिय कुड परंपरा नी खबर न एडलेम कई दिदू उच्च कुड ना आता मुद्रा राक्षसम आ वस्तु केचे के नंदवंश साथे ज मौर्या न सबन चे मेतमने किदूने के महापद्मनंद ए दादा चे धन नंद चंद्रगुप्त ना काका चे बराबर ए बदू मुद्रा राक्षसम माती मड़ा चे जुना अगट शीला लेक माती पड़ेव के वैचे के वैश्य कुड माती आउता हाता लेके वेपारनु कामपण मौर्या करता हाता बराबर ओके हवे चंद्रगुप्त मौर्या चे एने ग्रीक इतियासकार लोको कया नामे ओडखे चे सेंड्रोकोटस अने एंड्रोकोटस ना नामे ओडखे चे बराबर हवे चंद्रगुप्त मौर्या राजा कई रिते बणने छे ए स्टोरी ने समझी है जो थयू एवू कि इस्वीशन पूर्वा 326 ना वरश्मा एलेक्जांडर नू आकरमन भारत तुपर थयू अने गांधार ना राजा आता आमभी कुमार कामबोज ना राजा आता हथवा राजा पूरु नाना में ओड़के जे यզू 언्गर ना राजया पूर्ष्रत्त म highestbest लिए एलेक्जांडर स्ट ना वितस्ता नो युद्ध कर गया था जेना परिणाम स्वरूपे गानधार महाजण्पद्नी राजदानी तक्ष शीला अने तक्ष शीलामा तक्ष शीला विश्वविद्यालेना प्रधान आचारिय एड़्ले के चाणक्यां चाणक्या ने े चिनता थाए के राजा पुर्शोत्त महारी गया मारो एलेक्जांडर सामें हारी गयो तो हवे भारतिय समाज भारतिय संस्कुती भारतिय धर्म भारतना लोकों ने यवन आक्रमन यवन शासक थी कोण बचाव से त्यारे चानक्यन याद आवे चेमना बाडपन ना मित्र एटले के महाराज धननंद धननंद याद आवी गया हवे धननंद जे पाटली पुत्र अथ्व मगद महास जनपदना राजा जे अने धननननी बॉडर कई रिते हती पंजाब थी चालू करी जेक म्यानमार बर्मा मराबर अने दिल्ली हर्याना थी चालू करी अने जेक आंध्र प्रदेश शुदिनों समग्र विस्तार कोणी पासे अतो राजा धनननन्द पासे मराबर ओके हवे चानक्य इस्वी सन पूर्व थ्रणसोने पच्चीस ना वरश्मा तक्षशीला जे मोडन डे पाकिस्तान मा छे मराबर पाकिस्तान ना पंजाब प्रांतनी अंदर रावल पिंडी नामनु शहर चे रावल पिंडी नी बाजु सूर्व टक्षशीला विश्व विद्यालाई अने तक्षशीला नगर आवलुवत्यौ 시청ition शिला ती चानक्य निकडा क्या जवा माटे पाटली पुत्र मगत माह जनपद्नी बीजी राजदानी प्रतम राजग्रियाती बीजी पाटली पूत्र आधुनिक पट्ना तेआा ज तरफ थी यवन आक्रमन थायो चे यवन मतलब विदेशी तो तमें आवो औने यवन राजा एलेक्जांडर ने हरावी दियो पन धननंद एक दुष्ट आडसु प्रजावीरोधी राजा आता अने एटले ए आडसमा केचे के बई मारा तो गुप्त चरोए मने किदू नती के म मारा माहाजन पदू पर कोई आक्रमन करियो चे वे एलेक्जांडर मारी सामे लड़ाई करतो न थी तो हुँँ शुकाम लड़ाई करवा जा त्यारे चाना के किदू के रोग अने शत्रुने उगताज डामी देवा जोईये बे मिनेट माटे तमें ए मुद्दो समझो के एल पुडु मोटु सामराच्य एलेक्जांडर पासे होतु पन एलेक्जांडर नी सेना खली 40 अजार नी आती आनी सामे धनननंद पासे बे लाख नू भूमी दड़ातू बराबर साइठ जजार नू अश्व दड़ातू आठ जजार नू हाथी दड़ातू तीस जजार रत जो तमें अत्यार युद्ध करसों तो या आराम थीयारी जो अढ़िया न। जो धनननत अत्यार युद्ध नहीं करें तो एलेक्जांडर बौव विशाण मोटी से ना बनावी अन्यं पच्छी आक्रमण करसे זongтесьू थो तियारे एलेक्जांडर नहरावो अघरो पड़े। तो अत्यारत में एलेक्जांडर सामें लड़ी लियो जिती जाओ, हवे खाली कल्पना करो के जो धननन्दभाय लड़ाई करी होत, तो भारत नुँ सामराज्य केवडू मोटू होत, बराबर नंद सामराज्य केवडू मोटू होत, के ब्रिटन सुधिनों बदो एरिया आपड तो पचि आपड़े एवू भनता होत, के भारत ने ब्रिटन उपर 2000 वरस्षाषन करी होत, बराबर 187 विद्रों लंडन मा थात, जल्यावाला हत्याकान एपण मांचेश्टर मा थी जात, मराबर मांचेश्टर नो हत्याकान होत, डेलाउसी निखाल सानिती ना आवत, मराब के बेत्रों वकत समझावेचे धननन समस्ता नती अने एटला माटे धननन दे चानकेनू भर दरबार मा अपमान करना खियों, जेवू अपमान थायू एना परिणाम स्वरुपे चानके प्रतिगनालिधी, के ज्या सुधी मगद सामराज्य माती हूं, नंद बंशने समाप्त नहीं करू, त्या सुधी हुमारी शिखा बांधिश नहीं, अने पची जे चानके अता, ए बार जता अता, परंतु आज समये जे आपड़ा धनननन राजा अता, एना बे मंत्री हो, अमात्य राक्षस राज, अने अमात्य शक्ताल, आ बंने जना ए धननननने कहे छे, के तमे आ ब्रामनने मारी नाखो, कारण के आ ब्रामन शडियंत्र कारी छे, हवे अहीं थी आपड़े ए समझवानू छे, के चानक्य केटला बुद्धी शाडी छे, चानक्य दुष्मनना राज्यनी अंदर छेना दर्बार मां छे, अने चानक्यना जीव उपर खत्रों छे, त्यार आ नीश्यस्त्र ब्रामन जराई डरतों नथी, आवी जा, आपड़े लड़ी लिये, तारे मन मारो येतों मारी नाख, तारे मन ताका येतों मन मार नाख, उँट जराई डरतों नथी, इगो उपर वार करियो, दनननन दे तो क्या एकलो ब्रामन सुंकरले छे, अने फाइनल भारत छोडी नंस्य जतारिया जे बरबा है पाचा जतारिया ज शोटल एक जे जाए और ने तक्ष शीला पाचा आवया तक्ष फीस्य ने बोला भिया एक राजा पूरफोट्त्तम निके दूर अपने पर आक्रमन करवानुँछे राजा पुष्वत्त में किदू कहीं वांदोनी साइब मारी बत्री सजानी सेना चे उँँ मारी सेना थोड़ी मोटी बनाएलों पच्छी आपड़े लड़ाई करवा जाई जानखेके डं हावे बीजा शिश्यन बोलावे छे न बीजा शिश्य कोन ता त्यारे जवाब आवे चन्द्रगुप्त πολύ बरबर तो चन्द्रगुपत छे कोन चन्द्रगुपत नो जन्म थाये हो तो इसवीशन फूर्वा 20 Suram जवाब छे पिपली वन आधोनिक नेपाड तो चंद्रगुप्त छे कोण एक चुलमा तो एनो जवाब एचे के बैई आपड़ा नंद वन्षना जे राजा आता जेनू नामतु महापद्मनन्द महापद्मनन्दना टोटल आठ दिक्रा आता आठे आठ दिक्रान नाम तमने ख्लास नोटसमा मड़ी जश है परनतु महापद्मननदना आठ माती बे दिक्राननाम फरज्य आती आध राखवाना एक सउति मोटो दिक्रो दिक्रो धैट is धननन अंद छे राजा बन्चे अगर अन्या पिजो स्व। ती नानो दिकरो जेनू नामतू सर्वतासिद्ध अत्वा अन्यनाम दश्य सिधक सर्वतासिद्धत्व दश्य सिद्धक्षे ने बढवा मन बढ़ा आता तो महापद्मनंद ये शुँ करियू ए भाई साहिबने क्या लावे छे तोके सीधा जो आ बदा आठे आंट दिकरा भणवा क्या गया आता तोके तक्षशिला विश्व विद्यालेमा दन नंचानक्या सर्वतासिद्ध बद्धा फ्रेंड्स हता वन सर्वतासिद्ध भणवामा सारानाता तो महापद्मनं सर्वतासिद्धने तक्षशिला थी पाचालाविया पाटली बुत्र अन्ने स्थानिय प्रशासन चलावता शिखवाडी दिदू अन्ने पची सर्वतासिद्धने मोकली लिच्ष्वी नुजे राज्य गणाई चे त्या अने त्या सामन्ती राजा बनाई दिता सामंती राजा एटले शू आधूनीक समय मा आप जेने राज्यो गवर्रकरय चेंग सामंती राज आत्वा राष्ट्रीय तरीके उड़क्वमा आवे तो नेपाड ना सामंती राज बनी गया सर्वतासिद जे टेक्सना रुपिया नेपाड मातीले अने कोने आपसे महापदमन दने आगड जता महापदमन नदेनी जग्याए राजा बने धननन तो सर्वता सिद्ध टेक्सना रुपया नेपाड माती लेए कोने आपसे धननन दनने आपसे नेपाडनी अंदर एक बहु मोटा वेपारी अता जेनु नामतु सुशेन और सुशेन भाई जे अता एनी एक दिकरी तीचे दिकरी नामतु मूरा अने आजे मूरा मेडम छे ए बहु सारा देखावडा आता मराबर मिस वर्ड से समये तो कोने गमी गया सर्वता सिद्ध ने गमी गया अने राजाने गमे ए राणी पजी भले भरती वोई पाणी तो मूरा ना लग्ण कोनी साते तैई गया तो क एडिकराma शर्वताशिद और मुराना पुत्र तरीके चंद्रगुप्तनु नाम आपेलू छे बराबर ओके आरे ठेथा यजए। चंद्रगुप्त यह को ने मड़िया चान क्याने मड़िया। चानक्य अने मड़ी आने चानक ये चंद्रगुप्त ने की दू के भई तमे एक काम करो तमे मारी साथे आओ अपड़े बेभेगा थाई राजा पुष्वत्तम आउशे अने आपड़े धननन्द ने हरा विदये तमे राजा बनी जाओ ત્લે કે ધણનંદ અને ચંદ્રગુપ્ત 2 કાકા ભત્રી જાશે ब्रबर अने भत्री जानेज केजे के काकानी सामे लड़वानुँछे। ज्यारे चंदरगुप्त छ वरश्ना आताने एटले के इस्वीशन पूर्वत्रण सोने ओगन चालिस। आज समये सर्वतासिद्ध जे चंदरगुप्त ना पिता छे। ए चानक्याने एव केजे। परश्ना चंदरगुप्त ने पोतानी साथे तक्ष शीला लई गया अने एने महान युद्ध बनाविया। इवन एलेक्जांडर पास्तेती पन चंदरगुप्त ग्रीक युद्ध कला शिखीले जा। बरबर आरिते थाए जा। हवे जे चंदरगुप्त अता एमने शूं करियो। एमने चानक्यान कीदू। के साइब तमे धन नन्ने हरावानू करो छो तो एक काम करो पेला गंगा न दिये जा। मोड़ू दून पाछा आई जा। जे नी इसामें एलेक्जांडर पंडरी ने भागी गियो। तो एनी इसामें तमें नहूं आपणे भी भेगातें चूं करशू। अन्ने तमें विचारता हो के मारा पिता छे ए राजा छे एक पिपली वननना ये तमने मदद करशे बुली जाओ। ए तो सामंती राजा छे ए पन धनननन एदलेके मारा काका ने टेक्शना रूपी आपेच तो त्यारे चानके गिदुक जो बेटा तारो जनम नतो थयो एनी पेला थी हूं तने पन ओडखुछू। तारा काका ने ओडखुछू। अने तारा पपा ने ओडखुछू। मारी पास ये प्रोपर प्लान छे ए प्लान मुझेब आपड़े आगडवध्वानू थस है। तो चंद्रगुप्त के बोलो शूम प्लान छे तो त्यारे चानके एव किदुके सवती पेला आपड़े एले के तमे चंद्रगुप्त जे एक शक्ति शाड़ी योद्धा छे ये धननन्दनी सेनामा जुढाए जाए। पाचि साम दाम दंड भेधनी नीती अपनावी औने एक सामन्य सेनिक माती मुख्य सेनापती बने। अपड़े बने। अपड़े पगार ने लालच वधारे उनची पोस्ट ने लालच आववधवद्वापी ने चंद्रगुप् चंद्रगुप्त के चलो आ प्लान थोड़ो गड़े तो उत्रेचे बीजु कहीं थाई के ना थाई गवर्मेंट जोब तो पाकी थाई गई बराबर सो चंद्रगुप्त मानी जाएचे अने इस्वी सन्पुर्वा 325 मा चंद्रगुप्त जेक अजिखाली 20 वरशना आता बराबर आ बाईसेफ जोड़ाई गया धननंदनी सेना मा जोड़ाई गया अने सामदाम धन्ड बेदनों प्योकरी इस्वी सन्पुर्वा 323 मा चंद्रगुप्त अता ए मुख्य सेना पती बनी गया बराबर आ अन्न हवे तोके चंद्रगुप्त नी सेना राजा पुरुष्रत्तम नी सेना बनने भेगी थाईगी अन्ने 323 इस्वी सन्पुर्वा मा चंद्रगुप्त चानक्य राजा पुरुष्रतमे आक्रमन करियू धनननंदु पर अने पाटली पुत्र नु प्रथम बले आड़सु छे पन ताकत्वर छे ओके चला फर्स्ट ट्राइमा यू पी असी पास ना थे इट सोके आपड़े सेकेंड राजा पुरुष्रतमे इस्वी सन्पुरुष्रतमे पुरुष्रतमे पाटली पुत्र नु बीजु युद्ध करी नाक्यू फरी पाच्छो एट इलो हवे हुम मारी सेनली न जाओ छू बाकी धनननने खबर पड़ी के हुम एक मद्र महाजन बद पंजाब नो राजा ए धननननी सामे लड़वा आवियो छे तो ए मारा राज्ये उपरे टेक करी न चणा मम्रानी जे मारू राज्ये खाई जासे तो राजा पुश्रतम तो जतारिया इलो हवे चंद्रगुप्त चानक के पासे छेलो चांस तो युद्धनो तो चंद्रगुप्त चानक के अलगलग स्ट्रेटरजी प्लान करता आता के लड़ाई कही रित करवी जोई है सिखंदरना आक्रमन सामे भारतिया सं शं कुटिनी रक्षा करवा अने मदद मेडबा विश्णु गुप्त विश्णु गुप्त विश्णु गुप्तेलले चानक के ले छे अजे लगनि प्ति जाय मार आतित्त प वरनी जाये बढ़ एमां 3 लडाई थाई चे आना पद पछी थाई चे तो 3 लडाई पेलापने घटना बनी आती, कही घटना... Sorry.. accum度 हाँ ? हवे एक ये भी घटना बनी के चंदर गुप्त चानक्य जे अलगलग प्लान करवा मागे छे क्ये लडाई के रिद करवी एना माटे ए अलग-अलग विद्वानों ने मड़ता हाता अने राक्षस राज जे अमात्य अता धननना एक काउशामबी नगर मारेता अने एक कोई प्रोपर प्लान बनावना अता कि आवाखते चंदरगुप्त चानके ने खतम करेता तो चंदरगुप्त चानके ने इच्छ पदेश मां चे तक्ष शिला पाकिस्तान माँ छे तक्ष शिला थी निकडा तो धिमे धिमे आगलवध्या पाकिस्तान दी भारत मा वि गया अलग-अलग राज्य मा फरता आता रात पड़ी जंगल पड़ी अने जंगल मा एशूं करे चे तो के आदिवासी लोको ने तिया जाए छे राद रेह राद पढडि थी तो आदिवासी नरे अधिवासी लोगोपन कुस्त ए गए आपण ब्राह्माण नक्षतिरी रेवाव भया चे तो बदा लोको पर भोजन बना वियो बदालोको ए भोजन बनावियू, मरबर अने ए टाइमें, जे आदिवासी बाड़को अता एब भोजन करवा बेठा, बदा ए भोजन चालू करीू, तो आदिवासी बाड़को ए एमनी माताने फरियात करीू, क्ये माता भोजन गरम छे खावू कई रीत है। तो त्यारे ए आदिवासी माताए एमना बाड़कों ने समझाविऊ कि तमे थाड़ी माझे भोजन छे ने वच्चे थी ना खाऊ, साइड माथी खाऊ साइड माथी तम भोजन खाऊ ने ए ठंडू असे जड़प्ती तमे खाई शक्सो अने जेम जेम आजु बाजुनों भोजन तमे खाऊ वच्चे वाडु भोजन पंठरी जासे तो चंद्रगुप्त चानक किया आ टायमे मिन्टोस खाईने बेठा आशे तो दिमाक्की बती जली बरबर ए लोको कई भूल करता आता ए लोको कैपिटल पाटली पुत्रों पर एटेक कराचे पाटली पुत्र जिया धनननद पासे एनो राजकोष्ट छे इवन धनननना पप्पा महा पद्मननंद विशे एव केवाई छे के एमनरा राजकोष्ट मा नवाणू करोड सुवर्ण मुद्रा वोहती सोननना सिक्का अने धनननन्द दर बरसे अग्यार करोड सोननना सिक्का नो टेक्स लेतो तो एनी प्रजा पासे थी नो किटली बदी धन सम्बती है शे एटले धननननना सेना पती सैनिको धनननी 122 पाटली पुत्रनु 3-0 युद एमा पाटली पुत्रो परेटेक नहीं करे एनी आजु बाजु ना विस्तारो परेटेक करे ने जीतिले शे अन्ने पाटली पुत्रनी नाका बंदी घेरा बंदी कर नाक्षे कोई पाटली पुत्रनी बार आवे तो चंद्रगुप्त मा नाक्षे ने कोई बार्थी पाटली पुत्रनी अंदर जै नहीं शके आरी ते थाईज एना कारणो सर धन नंद ने आम लाग्यू तो खरी के बाई घेरा बंदी थेगी चे आपड़े आवक जवक बंद थेगी पण जेम मेके देम धन नंद आर्शु राजा आता तो अंडर एस्टिमेट करे चे चंद्रगुप्त चानक्यानी शक्तिन एक मैनो गयो, बे मैना गया घेरा बंदीना, तोन मैना, चार मैना घेरा बंदीना गया, पण तेम शत्ता पाटली पुत्रमा धन संपत्तिनी कोई कमी नथी, पाण पाटली पुत्रमा घोडा ओना घास नथी, मनुष्यना भोजन पण नथी अने हवे जे सेनापतियो सैनिको धननी लालचमा धननन्द साथे जोडायला आता एज सेनापति सैनिको भोजननी मजबूरिये कोना पक्षमा आवा लागया चंद्रगुप्त चानक्यना पक्षमा आवा लागया अने जेवा चंद्रगुप्त चानक्यना पक्षमा आविया परिणा चंद्रगुप्त नी सेना मोटी अन ताकत्वर थेगी इवन पाटली पुत्र नी अंदर जे अमुक्षैनिको अता एक आम केता ताके धननन तरफ चे पन हंकिकत मा चंद्रगुप्त तरफ थेई चुक्या अने एच चेनिको ये पाटली पुत्र न दरवाजा खोली नाख्या अने चंद्रगुप्त नी सेना पाटली पुत्र नी अंदर आवि गई अने धरबार मा पहुँची धनननन्ने पकड़िया अने धनननननी हत्या करी अने आ साथे नंदवंश समाप्त थयो अने शरु थास मौर्य बन्श पन एक मिनिट चंद्रगुप्त पन तो नंदवंश माथी जावेच तो ए नंद माथी मौर्य कहे रित थाई गया तो एनी पाट्छननन कारण्चे चाणक्या जहरे चंद्रगुप्त राजा बनवाना आता त्यारे चंद्रगुप्त ने कीदू के तमारा काका धन नंदे जे प्रजा उपर त्रास गुजारेलो छे एना परिणाम सरुपे प्रजामा आक्रोष्णी भावना बोव वधारे अती एटले ए आप पने मदद करता ता नहीं के धन नंदे पण हवे जो प्रजा ने खबर पड़ी के एक नंद गया अने बीजो नंद आवियो तो जे धन नंद नो गुष्णो छे तमारा उपरुत्री शके जे अन्ने प्रजा विद्रो करे तो मोटा मोटा सामराज्ये पन डोली जाए तो आपड़ू तोजी नव नव सामराज्ये जे मुष्णो परिणाम सो रुपे चंद्रगुप्त चानक के अता ये मने नकी करिऊ के आपड़े चंद्रगुप्त नी अटक बदली नाखे मतलब लोको ने एक चुलमा खबर के याद नतु के महापदमनंदनी एक ब्रांच जे पीपली वनमा आतिया एनो जिद्धीक रोज बरबन एटले चंद्रगुप्त पोतानी माता मूराना नामु पर थी मोर्य अटक बनावी औने पची चंद्रगुप्त मोर्य राजा बनी गया अने प्रधानमंत्री बनी गया चानक्या बरबर आरीते थाई जे रडी चल्ड़ तो आरीते चंद्रगुप्त मोर्य चानक्या अने राजा पुर्शोत्तम त्रणे ना संयुक्त प्रयत्नों आधारे अने अन्ते चंद्रगुप्त अने चानक्या नी बुद्धी चातुरियता ना आधारे चंद्र गुप्त मुरिया सक्सेस्फूली राजा बनी गया चानक या प्रधान मंतरी पन बनी गया औने चंद्र गुप्त हता एणे एक एवड़ी विशाडतं सेना अने विशाडतं सामराजियनली रचना करी जहां थे आज ये आपड़े इदीश्मा पन भाणियांज सिकंदर ना आक्रमन समय भारतिय संस्कुतिनी रक्षा करवा माटे मदद मेड़ावा विश्ण गुप्त धननन पासे जाएचे पन धननन अपमान करेचे ने एटले चाणके नंदमशने समाप्त ना थाई त्या शुदी शिखा ना बांध्वानी प्रतिकना लेले चे बरबब अब दो आपड़े जोईवातू पोताना स्त्री चे बाड़क ने वच्चे दी जमानी ना पाड़ेचे ये प्रसंग आख्री चमय चर्चा हमना करी चलो हाँ ग्रीक इदियास कारोणा मतमुजब इस्वीशन पुरो 326 मा चंद्रगुप्त मौरिया आने एलेक्जांडर अरेञा से मदद मागवा गया हाता तो ये टाइमें तक्षशीला विश्व विद्धियली मा ऑलेक्जांडर आवे विद्ध्यार्थियो हता यह बद्धाने एउ कहता हता कि ग्रीक युद्ध कला सर्वस्रेष्ठ युद्ध कला जह एना ती आगणको युद्ध कला छेज नहीं पण आब आबद साथे चंद्रगुप्त जे ए समय शिश्य हता एगरी नता करता तो चंद्रगुप्त यह चेलेंज आपी के नहीं भई ग्रीक युद्ध कला नहीं भारतिये युद्ध कला सर्वस्रेष्ठ चे अनने एना उदारन तरीके चंद्रगुप्त यह उपण कि दु के आज थी 100-200 वरस्पेला तमारा युरोप उपर ज्यारे फार्सी आक्रमन थई होतु अने एमा जे युद्ध थया हता थर्मोपोलीनु प्रथम युद्धन थर्मोपोलीनु बीजु युद्धु तो थर्मोपोलीना बीजा युद्धुमा भारतिये सेनिकोय स्पार्टा राजा लियोनाइडस ने हरावी दितेला आता अलेक्जांडर जे रे आवाद सामड़े जे तो एलेक्जांडर रे चंद्रगुप्त ने डारेक्ट चैलेंज आपी दिधी के जो भई तारम ताकात होए तो तू आवी जा मने तलवार ना युद्ध मा हरावी ने बताओ जो ते मने तलवार ना युद्ध मा हरावी दितो तो हूं तने गे क्रीक युद्ध कला हुं पोटे तने शिख भरी देस प circ रडं जो तू युद्ध हारी गयों तो हूं तने युद्ध युद्ध निसा जया पिश तो आप पर नेम लागे के चंद्रकुप्त डड़ी गए आ अबया एलेक्जांडर एवा खतरणा की उद्धता याे बनने हाथे तल्वार लेगे लड़ाई करता ये बड़ाई करता हाथ एक हाते एक अग-गाथे तल्वार नाए बनने आथे तल्वार अकि तो ए NICK आफे तल्वाई योद्ध करता हा वरठतू तो वजन मा ओछू वजन उन्हें एवी तलवार लियो, हलकी तलवार, वजन मा हलकी तलवार आपणे लईए, जहे दिगरीने हैं हेंड मुमेंट फास्ट थाईश, तो एलेक्जांडर नी बनने तलवार ओछा वजन वाड़ी आती, आनि सामें चंद्रगुप्त मोरे नीचे बन चंद्रगुप्त अलेक्जांडर नी बनने तलवार ने तोड़ी नाखे छे, जिती जाये चे आने ग्रीक युद्ध कला अलेक्जांडर चंद्रगुप्त ने शिक्वाड़े चे एनो फइदो चंदरगुप्त ने कई रिते मड़े छे जारे 305 इस्विशन पूरुमा सेल्यूकस निकेटर नी साथे लड़ाई करवानी तसे त्यारे चंदरगुप्त मौरिया ग्रीक युद्ध कलाने पन अपनाऊ से अन्ने एना आधर जीती पन जो शे ब्रब ओके हवे सेल्यूकस निकेटर नी चर्चा शरू करिये एनी पेला आपड़े ए जो ये के चंदरगुप्त मौरिया ये 322 इस्विशन पूरुमा ज्यारे पोतनु सामराज जिया शरू करियू एना पची कही कही घटनाओ बनी तो चंदरगुप्त मौरिया ज्यारे राजा बनने चे तो राजा बनन्या पची ए पाटली पुत्र उपर कभजो करे चे राजमहल राजगोश बधा उपर कभजो करे चे और राजमहल उपर कभजो करिया बाद चंदरगुप्त जयाता ए बगी चामा जाए चे और बगी च टेक्निकली जोवा जाओ तो बन्नेक काजिन बदासिश्ट्र अचे बण जेम में की दुए कि पाटली पुत्रा ना लोको चंदरगुप्त ने उडगता जिनता अन्ने एटला माटे चंदरगुप्त जो जो आता बरबर ए दुर्धरा ने नता उडगता के दूर्दे चन्दर गुत्त ने प्रपोस कर दितु很 easy क कारण के जो लगननी ना प€डे तो चन्दर गुपत दूर्ध्रा मेरम ने काडी myself तो दूरुदुरा मेरें राजकमारी एता राजकमारी मतला नीद्पतर हिता राजकुमारी पता सा वडव हैं तो अहीं प्रोब्लेम निंड धने के जो ए लगनीन ना पड़ा तो ज führenेट राजमेल छोड़िं जउव पड़े तो फेसलेटीश नहीं मड़ है एक बीजो इश्यू मन मा आवी गियो के जेने पपानी हत्या करी एनी साथे लगन करवाना तो जवाब चे हाँ केम दुर्धरा एव विचर करे चे के पेलो पॉइंट धन नन दे चाण के नो अपमान करियो एटले आवदा कांड थे बागी दो थात नहीं पॉइंट नंबर ब धननन जीवता नाती तो ए दुर्धरा दुष्मन साते लगन करे के गम्मेनी साते लगन करे दननन की जावा आवाननन थी बरबर अने जो दुर्धरा एलगना नी हाँ पाड़ी दे तो दुर्धरा ने बो बदा फाइदा आता ए डारेक राणी बनी जशे तो अनलिमिटेड चौपिंग फ्री राजमेल माज रेवानु दास दास यो काम करसे जल सानी लाइफ सो फाइनली दुर्धरा मेडमे पण हाँ पाड़ी दे ती बराबर इतियास नी अंदर एक बाबत हम्मेश याद राखवी राजाने गमे ए राणी बजी भले ए भरती होई पाणी बराबर जेने जे गमी जशे एनी साथे लगना करी लेशे रड़ी चलो अवे लगन थही गया थोडो समय अजी पसार थैयो और इस वीशनपूर्व 320 समय आवे इस वीशनपूर्व 320 ना समय मा दुर्धरा गर्बवती थाया आथा अवे दुर्धरा ज्यारे गर्बवती थाई चे तो ए महल मा आराम करता होई छे ने चंदर गुपत ए नोर्मल दरबार मा आवी अनगाम करता हुए अव्य प्हें एक वक्त तेवस्टाए दारबार मा काम करता आता ने दुरुद्रा मैडम आराम करता हुछ। पन दुर्धरा मेडम ने कोई इमर्जंसी काम आवी होशे तो ए मेडम के आवी गया तो के दरबार मा चंद्र गुप्ते दुर्धरा ने की दुखे तमे बाजुना रुम्मा जैने बेशो अत्यारे जे काम चाले छे एहुं पूरु करी ने आउँँचो तो दुर्धरा बाजुना रुम्मा जै अने बेठा अने बपोर नो समय आतो तो राजा माटे भोजन आवी हो अने सिधी सिधी बाद चे पए राजा नो भोजन हसे तो एनी अंदर बोबदी मिष्टान ने गणू बदु बनावे चंद्रगुप्त माटे जे खीर आवी हाती ए खीर दुर्धरा येले लिदी पए ये तो राणी चे गम्मे वस्तु ले येने कोई अटकावे नी मेडम ए खीर लिने खीर खाई लिदी खीर एक भारे खो राक्के वाई एटले मेडम ने निंदर आवती हती तो मेडम त्याने तिया शुई जाए जे अब मेडम शुई गया बीजी तरप चंद्रगुप्त चानक्य ए बनने ए रुमनी अंदर आविया तो चंद्रगुप्त चे ए दुर्धरा ने उठाडवानो प्रयतन कर चे परन्तु दुर्धरा मेडम उठता नती त्या चानक्य निनजर पड़ी खीर ना खाली वाटका उपर बरबर तो ए चानक्य कूक भाई ने बुलावे चे रसोया ने बुलावे चे के बई आपड़े चंद्रगुप्त ना भोजन मा जे दरोज थोड़ु लिदिया से एटले ने जेर चड़ेलू छे एटले चानक्य राजवेद्य ने बुलावे चे अने कहे चे के तमें दुर्धरा ने बचावी शकायम छे तो राजवेद्य चेक करने की दुखायम स्वारी दुर्धरा ने बचाई शकासे नई ए समय चानक्य राजवेद्य ने महाराज बिंदुसार बिंदुसार शब्दों न मतलब एथाई छे के जे व्यक्ति जेर थी बची गयो धैट इस कॉल्ड बिंदुसार लहवे आपड़ा मनमा एवो सवाल आवे के ए समय पन ओपरेशन्स थता हता तो जवाब चे हाँ उत्तरवैदिक काड़ना समय मा जो सूषरुत रुषी आवी चुक्या हता बराबर इस्वीशन पूर्व साथसो थी इस्वीशन पूर्व छस्सो आ सूषरुत रुषी नू जीवन चे बराबर उत्तरवैदिक काड़ मा सूषरुत रुषी आवी गया हता अने सूषरुत रु गुप्त सामराज्यना युग मा मराबर गुप्त सामराज्य माए ना आवे ready? आगर हवे आपणा मनमा एक बीजोपन सवाल थाए के चानक्य चंदरगुप्त ना भोजन मा जेर मिक्स करे जवाब चे हाँ केम? कारण के चंदरगुपत एक नवा राजा आता अन्ने नवा राजाने मढवा माटे घणा मदा लोको आवे। अने घणा मदालोको राजा ने मडवा आवे त्यारे राजा माटे बोवधी गिफ्ट लेईना आवे अन्ने आजे गिफ्ट होए एमा मोटा भागे खावा पीवा निवस्तु होए पोताना विश्तार माजे फेमस खावा पीवा निवस्तु होए ए राजा ने गिफ्ट माँ जो आवी कोई गिफ्ट माँ कोई व्यक्ती जेर नाखी अने राजा ने भोजन खवड़ा वी दे अने राजा जेर थी मरी जाए आ बबत योग्य नती यले राजा ये जेर पचावता शिखुँ पड़े अने एटला माटे चंद्र गुप्त ना भोजन माँ दरोज थोड़ु थोड़ु जेर नाखवामा आवतु अतु अने आ वात नी माहीती चंद्र गुप्त ने खबर हती आ वात के भई मारा भोजन माँ जेर आवे छे चंद्र गुप्त ने येनी खबर हती दुर्धराने खब पर नती तो चंद्रकुप्त एकें दुर्धराने नाकी दू तो आनो बहुत सीधो सीधो जवाब छे जो जो आपड़ा घर नी अंदर जे आपणी माता बेहनों होई छे मराबर अथ्वा पत्नी अथ्वा दिकरी जे पणों ए चिंता आपणी वधारे कर से बार गली मा केंग म आपणी जान जन्ना करी चंद्रकुप्त एकें मारा भोजन मा जेर आवे छे अन्ने बस एना कारने शू थायू के दुर्धराय बुल्ती ये खीर खाय लिदी अन्ने दुर्धरानी मृत्तियू थाई गई दराबर हमना जे चूटनी गईत ये थो आगर जे नवी नवी चूटनी आऊशे तो जो जो एमा तमाम जे पोलिटिकल पाटी ना नेतावोय चे गरी बोना घर मा घुसी जाए येमनी साथे भोजन करे फोटा पाडे अन सोशेल मीडिया मुकी देक्या में गरी बोना मसी दराबर हमना बरी-बरी न ब्रिष्टा आचार करे बराबर आनी जे वोई चे तो फेमस तवा माटे आऊ बदू करूँ पड़े तो चंद्रगुप्त पन करे छे पड़ेमा बीचारा दुर्धरा येमनी मृत्तियु थे जाए जैरे दुर्धरा नी मृत्तियु थे एना एने दूर करवा माटे एनू माइन डाइवर्ट करू पड़े आने माइन डाइवर्ट करवा माटे चंद्रगुप्त ये शूं करे छे चानक्या चंद्रगुप्त ने शूं कहया छे चानक्या चंद्रगुप्त ने कीदू के तमे पाटली पुत्रती प्रशासन्नी चिन्ता ना करो एटले के चाण के संभाडिलीश बी जो पॉइंट चंद्र गुप्त और धननंद ना युद्ध समय नंद सामराज्यना घणा बदा विस्तारों स्वतंत्र थेग्या आता तो चंद्र गुप्त ने गिदू के तमे नवी शक्ति शाडी सेना तैयार करो और आक्रमन करो ये बद्धा विस्तारों पर अन्ने बद्धा विस्तारों ने पाचा जीतीलियो तो अवे चंद्र गुप्त मौर्य पोतानी एक नवी शेना तैयार करे छे आ नवी शेना केटली विशाड तमती के पई 6 लाखनू भूमी दढ़ अतु बे लाखनू अश्वदल एक लाखनू रथदल चाली सज्जार हाथियो नी सेना आती नोकादल अलक्ती चालतु ओतु आवडी मोटी सेना लई अन्ने चंद्र गुप्त ए युद्ध माटे निकडे चे मरबर आरे त थाई चंद्र गुप्त मौर्य सवथी पेला वेला क्या आकरमन करे चे त्यारे जवाब आवे बंगाड चंद्र गुप्त बंगाड उपर आकरमन करी अन्ने बंगाड ने जीती ले चे न अहीं हुझे बंगाड बोलू एन मतला पस्चिम बंगाड एस बांगलादेश बंडने थाई जे बंगाड उपर संपुण कपजो करी लेवा माँ आभियो, हवे जे बंगाड उपर कब जो थयो तो त्या चंद्रगुप्त मौर्य ए महास्थान शिला लेख अथ्वा महास्थान अभी लेख नी रचना करियेती महास्थान शिला लेख महास्थान अभी लेख ए नी अंदर थी आपने बे महास्थान अभी लेख माती अथ्वा महास्थान शिला लेख माधी खबर पड़ेज़ पची चंद्रगुप्त आगण वदेचे अने कौशार वेंगी आंध्र जन्जातीना लुकोसामे युद्ध करेचे अने ये बद्धाने युद्मा हरावेचे अने आपने युद्धमा हरावी कया कया विस्तारो माँ विजय प्राप्त करेचे तो आधुनिक आंध्रप्रदेश, तेलंगणा, महाराष्ट्र, करनाटक अने गोवा आटला जे विस्तारो छे ए बद्धा विस्तारो उपर विजय प्राप्त करेचे कौन? चंद्रगुप्त मौरिया वराबर आ आधुनिक नाम चे जेते समय ना प्राचीन नाम अलगोई जे हवे आ बदा विस्तारो ने जितिलीधा बाद इस्वीशन पूर्वा 310 ना वरश्मा चंद्रगुप्त मौरिया ए आक्रमन करेचे गुजरात उपर गुजरात मा धन नंदना एक मंत्री यता जे मंत्री नुनामत भद्र साल भद्र साल नुँ शासन चालतु अतु चंद्र गुप्त मौर्य भद्र सालने युद्ध मां हरावी अने मारी नाके चे अने गुजरात और राजस्थान उपर विजय प्राप्त करे चे जैने मच्य महाजनपद तरीके ओड़क हमा उतुँगतुगतुगतुगतुगतुगतुगतुगतुगतुगतुगतुगतु गुजरात ना गवर्नर बने चे अने पुश्य गुप्त ये बे काम करिया काम नंबर एक अत्या सुधी गुजरात नी जे राज़दानी अती एहती द्वारा मती अथ्वा द्वारा वती एलेके द्वारका पन हवे द्वारकाने राज़दानी तरीके चेंज करवा माँ आवी अने नवी राज़दानी बनावा माँ आवी गिरी नगर आधुनिक गिर्नार जुनागर नो विस्तार ए राज़दानी बने चे अने आ गिरी नगर ना विस्तार माँ खेडू तोने पाणी नो प्रोब्ले पुष्य गुप्त पुष्य गुप्त है सुधासं तडवनी रचना गर्याती द्यान रग्जों सुधासं तडवनु रिपेरिंग काम आगर जता तुषास्व अत्वा तुष्वाक नामना व्यक्ति कराऊसे अशोक ना समयमा गुज्रातना गवर्नर असे एना बजी शक रुद्रदामा यहरा गवर्नर उथा, शूवीशाक रिपेर इंगर मंदिर नीcić मिसे और यहां पसे इसायों मीने बुचाम inhard. जिती लिदो और पची चंद्रगुप्त ने खबर पड़ी के मद्र महा जनपदे लेके पंजाब मा राजा पुर्ष्रोत्तम नी मृत्यु थाई छे अने राजा पुर्ष्रोत्तम नी कुद्रती मृत्यु बाद यहमना सेनापतियों प्रधानों यहमना दिकराओ ए बदा आं 320 इस्वीशन पूर्वा थी चंद्रगुप्त मौर्य युद्धमा निकड़ा अने समय अविगयो 305 इस्वीशन पूर्वा रेडी ओके एक तरफ भारतमा मौर्य सामराज्याने चंद्रगुप्त मौर्य आगडवत्ता हाता तो बीजी तरफ एलेक्जांडर ना मृत्यु प पहिती बैबिलोन मा बैबिलोन एटले आधुनिक बगदाद राबर इराक नी राद दनी त्यां एलेक्जांडर नी मृत्यु थेगी एना पची एलेक्जांडर नुझे सामराज्य हतु ए अलग-अलग सेना पति हो बाटिली तु जेमके गांधार ना शासक बनी गया हता ए अग्या को त्रीजासे ना पति सेल्यू कस निकेटर एने मध्य एशिया Кजाक्स्तान तुर्कमेनिस्तान तजीकिस्तान किर्गिस्तान घरैखा अपार राच्टांस्तान वाड़ा एरिया अन्य पश्चिम एशय लेके इरान, इराक, साउधियरेबिया, यमन, ओमान, जॉर्डन, इस्रायल, लेबेनॉन ए बधा विस्तारों, टर्की ए बधा विस्तारों, एने जिती अने एमा पोतानों शासन चालू कर दिदू, सेल्युकस निकेटरनों शासन ए पश्चिम एशय मध्य ए सेल्युकस निकेटर ए 323 इस्विशन पूर्व मा राजा बनी गया, मध्य अने पस्टी मेशियान, अने पची 10 वर्ष सुधी, यमने आम बहु मोटा विस्तारनों प्रशासन विवस्ताने सेट करी, जारे 10 वर्ष मा प्रशासन विवस्ता सेट थाईगी, एडले के समय आव 3123 इस्विशन पूर्व, एना पची सेल्युकस निकेटर ए विचार करियो के जे काम एलेक्जांडर नती करी शक्या, ए काम हुं करी न बताओं। चार लाख नोनी सेना तैयार कर से टम तो कर अदो सल्युकस निकेटर जिंगों न बाद सल्यूकस निकरिया बाद अने गांधार अने काम बोजुने जीतिली था अने फाइनली इस्वीशन पुरवत्रण सोने पांच ना वरश्मा सेल्युकस निकेटर अने चंद्रगुप्त मौर्य आ बढ़ने वच्चे सिंधु नदीना किनारे लडाय थाई जाये चे जैने केवाई चे तो बैटल ओफ इं चंद्रगुप्त नी सेना तो आवडी मोटी निकडी चाली सज्जानी हाथियो नी सेना आती चंद्रगुप्त ना हाथियो एक हाली 10-10 जनान मारवना आता एक हाथी 10 जनान मारे 4 लाग पती गया तो सेल्युकस निकेट बहु खराब रीते हारी गया एक्स्ट्रीम खराब पचिश्णी थायु के सेल्युकस निकेटर पकड़ाय गया एमनी आखी सेना खतम तेगी और चंद्रगुप्त ने पन मारी नाखवान आता पन आ टाइमें सेल्युकस निकेटर रे चंद्रगुप्त मोरे नेकी दुके साइब तमारे जितलो विस्तर जोतो होई एटलो विस टमें वल्ड मेर मां जोशो कास्पीयन समुधर आवे चे कास्पीयान समुधर शुदी भारत दी कास्पीयन समुधर नी वचे ज naval area െहो एट॓ एनने वद्दक्षण केवाई चोतु खुरासान घैटले इरान इराइक वाड़ो विस्तार आधुनिक समय मां सीरिय आ न वच्चे जेटलो एरिया चे बद्धो आवी गयो एने बदक्षण केवाई चोतु खुरासान खुरासान एटले इरान इराक वाडो विस्तार आधुनिक समय मा सीरिया और इराक आ बे देश वच्चे चे बौडर छेने बस त्या सुधी नो समगर विस्तार कोणे लेली दो चं लुटे चंदर गुप्त मोरी है अन्ये पच्छी चंदर गुप्त मोरी है ए पूच यह पूच्यों के साइब में उसांपडेलू चे तम्या त्यार सिंगल छो तो चंद्र गुप्त क्या अचू तो कय वान्दो लियू चेए तो शेलीूखस निगट के नानासाही आतो सूचए के आपने बे पाड़ोषी राजी रही या तो पाड़ोसी राजाओ वच्चे सबंसारा होई तो वधारे सर्व रे प्रजापन सुखी रे बने राजे सम्रुत बने तो एवुँ छे के मारे पने एक दिकरी छे उम्मर लायक थेगी छे और जो तमने वांदो ना होई तो तमें मारे दिकरी साथे लगन करी लियो तो चंद्रगुप्त है पड़ विचार करियो के आमें छेला 15 वरस्ती भटकती आत्मानी जें भटक किये छे तो हवे पाच्छा सेटल थेई जाए तो परिणाम स्वरुपे चंद्रगुप्त मारे सेल्यू के स्नीकेट नी दिकरी कॉर्नेलिया कॉर्नेलिया जेनु अन्य एक नामचे हेलना एनी साथे लगना करी नाख्या अने त्यारती हेलना मेडम पोतानी साथे भारतमा एक नवी वस्तु लाव्या जे वस्तु भारतीय सब्यतानी नथी पन अत्यारना समयमा ए वस्तु भारतीय सब्यता संस्कृतीनु अभिन अंग अंग गनाई चे औने ए वस्तु आपणा बदाना घर माँ चे ये वस्तु न उप्यो पूरूशो नथी करता अने जो पूरूशो ये वस्तु न सब्सकु वस्तु अपणा बदाना घर माँ चे अने पहरोश Solich अने एक मजानी वाते चे के आपणा मन में ओ सवालो बथाए के बाई जो भारती अस्त्रियों जे ए साडी ए मौर्य सामराज्यन समयती पेरे चे तो मौर्य सामराज्यनी पेला भारती अस्त्रियों कया प्रकाणा वस्त्रों पेरती हाती तो महाराष्ट्रणी अंदर लावणी लौकन रुद्तिय छे लावण iOS लोकन रुद्तिये अंदर जे श्त्रीकला कार, ये जे रितना वस्त्रों धार न करेचे ए प्रकाना वस्त्रों ये भारती अस्त्रियोग पेरती ह旅ती के भई में आनो अड़्धू राज्य लेली दुआ नी दिकरी लेली दी तो कहीं आप वो जोए तो चंद्रगुप्त मौरिया सेल्यूकस निकेटर ने 500 हाथी भेट मां आपी दीदा के अलियो तमें आ 500 हाथी लेई ने जाओ बराबर ओके हवे चंद्रगुप्त मौरिया अता ने एने एव थयू के भई एक राजा तरीके आपने बदा काम करी नाख्याचे पॉन ज्यारे मारू सामराजी आटलू विशाड बनी गईू तो एक एवो रस्तो बनावो जोए के जे अन्यो को ये ना विचारियो है तो प्र कपीशा नगर छे जेनू आधोनिक नाम छे काबूल तो कपीशा नगर थी एक रस्तो बनावानों चालू करियो औने ए रस्तो क्या समाप्त थाई चे तो जवाब छे ताम्रलिप्ती ताम्रलिपती मा ए रस्तो समाप्त थाय चे ताम्रलिपती आधनिक बांगलादेश मां चे बंदर चे पोटसिती चे तो कपीशाती ताम्रलिपती नो आक्खो नव राजमार्क बनावियो जे वेपारी मार्ग सेन्य मार्क ए बदा रितकहां सारू करते आजे आवडो मोटो आवडो लांबो राजमार्क बनावियोंने ए आगड़ जता मुघलो ना समयमा शेर्षा सूरी आ रस्तानों रिपेरिंग काम करावी अने फरी पाचो चालू करदे से अने ए रस्ताने नाम आपसे सडक ए आजम अंग्रे जोना समयमा ओकलेंड अने डेल हाउसी जे गवर्न जनरल उफ इंडिया तरीके आवसे ए पन आ रस्ताने रिपेर करी एने चालू करसे अने एने नाम आपसे ग्रांड ट्रंक रोड तो जे जीटी रोड छे एनी मुड रचना कोणे करी आती चंदरगुप्त मौरिया करी आती अने बची चंदरगुप्त एहलना साथे फरी पाचा के आवी गया तो के पाटली बुत्र आवी गया प्रशासन चलावानू शरू करी दिदो 305 इश्वीशन पूर्व माँ चंदरगुप्त मौरिया सेल्युकस निकेटर वच्चे युद्ध थाईचे चंदरगुप्त जिती जाईचे गांधार कामबोज कंधारा बलुचिसान खुरासान एब दु जिती लेचे सेल्युकस निकेटरी कौर्णेलिया साथे लगन करेचे 500 आथी गिफ्ट माँ पेचे हवे एक वरश आगड़ गयू अन्ने समय आवियो इस्वीशन पूर्वत्रण सोने 4 आ वरश माँ चंद्रगुप्त मौरिया अन्ने हेलना अथ्वा कौर्णेलिया एम बनने ने त्याँ एक दिक्रानो जन्मत है जे दिक्रानो नाम राखफा मा आवियो हतु जस्तिन मौर्या नौट जस्तिन बीबर बरबर एटले आप बेबी वाड़ू सोंग नहीं गाए रडी तो जस्तिन मौर्या चे एनो जन्मत आए जह अन्ने सेल्युकस निकेटर नाना बनी जाई जह अन अने मैं गस्तनिशनी चर्च आपड़े लेक्षनी शर्वात माझ करियाती के ए 304 इस्विशन पूर्व थी 29 इस्विशन पूर्व सुधी मौर्य सामराज्यन विस्तार्मा रहे चे अने ए भाई साही बेशूं करियातू आखु मौर्य सामराज फर्यू इंडी का पुस्तक नी के वाई चे जवाब मैं गस्तनिशने के वाई चे अंगरे जो ना मत मुझाद मराबर ओके आँ सेल्यूकस नीकेटर आ हेलना मेडम मराबर एक फणी फोटो छे में मुखेलो छे खाली के वी शुड हेल्प इच अदर आउट ग्रांट मी द वार अलिफंस वी विल बी कुड मैरी माई डॉटा मराबर आ कोण के चे सेल्यूकस नीकेटर चंद्रगुप्त के याश शूर वाई नोट आम बढ़ फोरें डारेक इंवेस्मेंट आपन वधार गमेच चालो एड्यूमस पे थन ये बदान हरावी सेल्यूकस नीकेटर ये भारत ना विस्तार रुपर आख्रमण करी और विजय प्राप्त करियो एव विजय नी महीति आपने तमिल ग्रंत अहनानूर और पुर्णानूर माथी प्राप्त ठाएचे में आगड तमने कि दू आज लेक चन्नी अंदर के बैए मौर्य सामराज्य नि माहिती कया कया पुष्टकों माती मढेचे कया कया स्थ्रोत माती मढेचे तो एनो जवाब चे आ अठाणों मां चंद्रगुप्त मोरिये प्रथम जैन धर्मसभान आयोजन करियो पाटली पुत्र मां चंद्रगुप्त जैनिजम ने टेको आपता होता अने प्रथम धर्मसभाना अध्यक्षकोणता स्थूल पद्र कारिय शू थयू बार अंग पुष्टकोंनू मोखिक रित संकलन करवा मा अवियू अने जैन धर्म छे श्वेतांबर अने दिगंबर संप्रदाई मा विपाजित थाई जाये जे आरे तो थाई जे ब्राबर ओके अने हवे चंद्रगुप्त मोरिये पोते भले जैनिजम ने टेको आपते चे प्रथम जैन धर्मसभानू पनायोजन कर तो चंद्रगुप्त मोरिये चे ए दिगंबर संप्रदाई ने स्वीकार करे चे श्वेतांबर ने दिगंबर अने दिगंबर जे संप्रदाई चे जैन धर्मनों एम ना जे जेते समयना हेड हता अथवा मुख्य संत हता एमनों नामतु बद्र बाहु नीवे साधुनी दिक्षयापी चंद्रगुप्त मौर्य ने पची चंद्रगुप्त मौर्य भद्र बाहुसनी साथे यह निकड़ी जाए छे राजपाटनों त्याक करेचे सन्यासी बनी जाए चे अने क्या जतारे चे तोके करना अटक श्रावनवेल गुला मा जतारे छे अने शावन बेल गोला जई अने तिया ए चंद्रगीरी परवतु पर तप करवानू चालू करे छे त्रोण वर्ष सुधी ए आराम्थी तप करे छे सारू एवू अने पची अन्ते इस्वीशन पुर्वबस्वने पंचानों मा चंद्रगुप्त महरिया ए संथारा विधी अथ्वा सं्थाराः विधी ना माद्यम धी मृत्यूने प्राप्त करे छे संथारा अथ्वा सं्थारा विधी माशूं तो आवा एक महान समर्बा आट चंद्रगुप्त मौरिय थे गया बरबर चंद्रगुप्त मौर्य केम भारत ना तमाम राजाओं मा सर्वस्रेष्ट गणाई छे, केम अशोक पण एनी सामे नाना, एनी पाचनुन एक बोँ सिंपल रीजन, चंद्रगुप्त ए पायोनियर छे, ए एंटरप्रेनोर छे, एने सामराज्य बनावियू, और एना जेटलू सामराज्य विस्तार आखा भारत ना इतियास मा कोई नती करियो, not even अंग्रे जोपन, तमें विचार करो, चंद्रगुप्त मरुन सामराज्य केवड मोटू होतू, कास्पी एन समुद्रती शरू करी, सीरिया, लेबनोन सुदीनू, आ तरफ आवो, तो ए भाईस हैबे, आख उत्तर भारत मां काश्मीर सिवाईनो जे विस्तार हतो, ए आखो जीतिली दो हतो, दक्षन भारत मां पण तमिल नाडु अने केरला ना विस्तार सिवाई बदू एने जीतिली दो हतो, तो आने पूर्वा भारत तो एनो गड हतो, एनी पासे, आखो पूर्वा भारत हतो, आवडा मोटा सामराज्य निरचना चंद्रगुप्त ये करी बिंदु सार ये नियंद शूं उमेरो कर से तो के बिंदु सार ये चोलचेर पांडियन हाराऊ से येले के तमिल नाडु केरला लंका माल दीव लक्षादीप आंदा मनिको बार ये उमेर से अने 36 जार्खन वाडो एरिया जियां शोण वनवासी राजजियो हता एने पण बिंदु सार जीतीले से अगड जता अशोक ए काया विस्ताने जीत चे कलिंग ने चीतीले से कलिंग एटले ओडिसा अन्ने पच्छी ए म्यानमर बर्मा थाइलेंड ए विस्ताने जीते चे त्यारवाद अशोक जीते चे पुष्य गुप्तने सुभा बनाया चे पुष्य गुप्तने गीरिनगर राजधानी बनावी शुदार्शन तरढवनी रचना करी तो चंद्रगुप्तनो गुजरात साथेनो सबंध आ गणाश चंद्रगुप्त मौर्य भद्रबाहु दिगंबर जैन्चंपरदाय अपनावे चे अने चंद्रगुप्तना बंगाड विजे नी मायती महास्थान शीलालिक माती प्राप्त थाये चे सहगोरा तामरपत्र नी रचना पन चंद्रगुप्त मौर्य ये करी याती चंद्रगुप्त मौर्य पासे 6 लाखनी से ना आखितायर थाई चुकी याती अने समराट अशोक जे एमना पोत्र से नी पासे 10 लाखनी मोटी से ना आती अने अशोक समराटे कलिंग विजे पची उत्तर मा तोसली अने दक्षिन मा जोगट एवाबे प्रशास्तनी केंद्रू बनावसे चंद्रगुप्त मौर्य ये ना पची महराज बिंदुसार शासन करसे पची अशोक समराटनू शासनावसे एना पची एना जे दिक्रा आसे जवाब छे संप्राती मौर ये करावी यती आगरजता अग्यारमी सधी मां सिद्रजय यही पंद्री अ मंतरी सज्जन मंतरी बराबर आरिते चे पाची शाली शुक देव वर्मन शत धन्वा ब्रुहद्रत आ बदा राजावो ए शासन करे चे बराबर अशोक ना समय मा तुश्वाकता ए गुजरात ना गवर्नरता अने एमने सिंचाई व्यवस्था सुधाशन तड़ामाती सिंचाई व्यवस्था पन क करी आती खेड़ू तुना खेत सुधी पहुचाड़ेला आता जे अशोक सम्राट ना शीला लेको छे ए चार भाषा मा आपने जोवामाण छे मरबर ब्रामी खरोष्टी एर्माइक अने ग्रीक मरबर आरिते होई जह अने जो तमे जुनागडना शीला लेकनी चर्चा करो त जुनागडना शीला लेकनी शोध करनल जेमस टोडे करी आती एनी बाषा उकेलवानों प्रयतन जेमस प्रिंसेपे करेलो तो परन्तु एमा भूल आती तो भगवान लाल इंदर जी नामना भारती एतियास कारे ए तमाम भूलोने सौल करी और अशोक ना शीला लेकनी भाषा संपुर्ण रिते उकेली नाखी आती बराबर ओके हवे चंद्रगुप्त मौर्यने आपड़े समझी गया भणी गया एना पचे आपड़े मौर्यन एड्मिनिस्ट्रेशन विशे थोड़ी माहिती प्राप्त करिया बराबर जो मौर्या सामराज्यना समयमा मुख्य राजद बराबर अन्य प्रशासनी केंद्रोपन हता पची दक्षिना पत्मा सुवर्ण गीरी जे करनाटक माँच पूर्व भारत मा तोसली ओडिसामा हतु बराबर पची अवंती तीर्थ यहलेके पस्चिम भारत पस्चिम भारत मा उज्जेन अने कलिंग एनी अंदर धोली प्रश दानियों तरीके कई शको मुख्य पाटली पुत्र न्याई व्यवस्था माटे मौर्य सामराज्ये मां कंटक शोधन फोजदारी कोट अती अने धर्मस्थलिय दिवानी कोट अती बराबर जमीन विभागना अध्यक्ष ने कया नामे उडख्वामा होता आता सीत अध्यक्ष अशोक ना चौच शिलालेक ओगनिस्तंभालेकोंने इरचना करेचे चार लीपी मां बरबर अने मानो के तमने पुछवामा आवे के अलग-अलग लीपी ना शिलालेकोंना नाम जनावों तो भई एर मा एक लीपी मा तक्ष शीला और काबूल नो शीला लेख छे, खरोष्ठी लीपी मा शाबाजगडी मानसेरा शीला लेख छे, ग्रीक लीपी मा शेर एक कुना कंदहार नो शीला लेख छे, और ब्राम्मी लीपी मा तमाम लगो शीला रेखो आवेसे, अशोक पासे अने चंद्रगुप्त मौरे पासे चत्तु रंगेणी से ना आती औने नवकादळ अलग्थी चालतु ओतु आ फोटा नी अंदर तमें बदा जोई शक्सो के अशोक ना तमाम जग्या शीला लेको स्तंभा लेको क्या क्या चे बराबर अने आचे सारनाथ नो स्तंभ बराबर जोई अशोक समराटे बनावियो अतो अने आ आपड़ु राष्ट्रिय चिनहा पणचे बराबर चार सी नीचे घोडो अने हाथी अने आखुँ चक्र अशोक चक्र फरेचे ए बराबर आरीते जोवाँ मड़ शातमने हावे मौर्य सामराज्यन समय मां सिटी एडमनेस्ट्रेशन कही रिते चालतु होतु तो शहरों ना प्रशासनने चलावा माटे आपड़े त्रीस सभ्योनी काउंसल बनावेली हाती 3स सभ्योनी काउंसल बड़ेवर एमां सावती ने आजे 3स सभ्योनी काउंसल चे ए 6 समीतियोनी रचिना करेज तो दरेक समीति मां केटला सभ्या सभ्योनी पांच सदस्यँ हता दर्यक समीति मां 5 सदस्या हता तो वेदीक दोटर्यश को विदोग समीति नकी करेंचरा एना पचिबीजी समिःती विदेश समिःती और चिकित्सानी सहाइता टाइम ए मडिर ए पन राखेंचरा ना इसकी जो कोई विदेश व्यक्ति नी मृत्युक्ति नी मृत्यू थाय तो तेनी संपत्ति एने घरनलोकों शुदी पहुंचाण भमा आउती हैती मराबर आपड़ी फोरेन कमिटी बहुँ खतर ना कने सारो काम करती हैती जन्ममरण नोंध समीती आ समीती न माध्यमती रोजगारी केटली विख्षित करवानी चे खबर पड़े वस्तिनों अंदाजों खबर पड़े केटला लोको एवा एज ग साधन बनावा वेपारियोंने लाइसंस आप वस्तु खराप थाए एनी पेला वेचाई जवी जोई है खराप थेली वस्तुनों नाश करवो जोई है रुतु मुझबनी वस्तु बद्दा लोकोंने मडी रे रवर केसर केरी आवे तो बदाने मड़े खाली पहिसादाने मड समीति राखती होती और संक्र्ण समयानों उप्योग करती होती ऊत्पधित वस्तु नहीं समीती वस्तु उत्पादित थाई बनी जाए तो जाहिर नोटिस आपी लोकों बचे वस्तु ने वेचरी जुनि और नवी वस्तु ने मिक्स ना ठवा देवी वस्तु नाभाव निय भारतिय वस्तो उपर जे टेक्स लगाडवा मां आउतो होतो एह तो एक दशांस और विदेशी वस्तो न वेपार उपर जे टेक्स लगाडवा मां आउतो होतो एह तो एक पंच मांस और जो कर्मा कोई गुणो बने तो मृत्युदन नी सजाप्प मां आउती है टेक्स ओन टा प्रशासन व्यवस्था सब्तांग सिध्धांत ना आधारे चालती वतु बरबर राज्यना साथ अंग कया कया हाता तो के राजा तमारो राजा शारिरिक मानसिक अने बाधिक रिते शक्तिशाडी हो जो ये अमात्य तमारा मंत्री हो जो ये पोत्पोताना विश्यमा निश्णात हो जो ये एउना था हो जो ये के कोई शिक्षन मंत्री बढ़नी जाए पन पोत्य अंगुठा चाले आपता होऊं, नहीं के राजानी विर्विद्मा शड़ियंतर करता होऊं प्रशासन नो केंद्र राजा नो दुर्ग हम्मेशा सुरक्षित हुव जोई है नेक्स्ट चे कोश एटले के राजकोश राजा नो राजकोश हम्मेशा भरेलो हुव जोई है मरब जेना आधारेशूं थाई सके के राजा ए युद्ध सारू करी शके प्रशासन सारू चलाई शके दुशकाड मां लोकोने मदद करी शके सारा सारा काम करी शके टेक्सेशन मांटे चानक के नो एक वाक्या बो फेमस पन तुझे मैं आगडपन की देलू छे तेर पाचू काऊंचू के चानक के एव की देलू छे अर्थ श्रास्तर मां के कोई पन राजाय एनी प्रजा पासे थी केटलो टेक्स लेवो जोई है तो जेवी रितेक मदमाखी फूल माती रस चुसीले छे एवी रिते एटलो जटेक्स राजाय प्रजा पासे थी लेवो जोई है कहवानों तात पर एचे के मदमाखी फूल माती रस लेईले छे फूलने नुक्सान पहुँचे छे नाई मदमाखी नू पेट भराई जाई छे हाँ बस एनी जे राजाय प्रजा पासे थी एटलो कर लेवो जोई है कहनों राजगोश पन छलकाई जाए अने एनी साथे साथे प्रजा ने नुक्सान पहुँचे नाई बराबर तो एक कोश पची आवे बल बल एटलेके सेना तमारी सेना मोटी होवी जोई है आधुनिक शस्त्रोती सज्य होवी ज अने लास्ट बट नौद लिस्ट एचे मित्र एलेके तमार मित्र देश विचार करो चाणा के 23 वरस पेला फोरें पॉलेसी नी चर्चा करेचे के संकट समय मदद आवे ए प्रकाणा मित्रों तमारे राखवा जोई है जे मोगणी 101 को तेर्मा रशिया आपन्न मदद करेचे बरबर तो एवा मित्रों जोई है जे पालटी करवावडा मित्रों नती जोता एतो हजारों पैडावई जबतांग सिध्धांतना आदारे राज्य प्रशासन चलावामा आउतु आतो मौर्य सामराज्यना चलनी सिक्का पंच मारक न सिक्का न था, जे चांदी न सिक्का आता, एने पण केता था, तामबा न सिक्का न मसक केता था, सोना न सिक्का न निश्क केवामा आउतु अतो, बरबर आरिते होई छे, रेडी, आने मौर्य सामराज्यना अंतिम शासक ब्रु प्रशासन बगडी गई अधिकारियो द्वारा प्रशासन बगडी नाखियो हतु कानके कुई पन राजा ताकत्वर हताज नी आर्थीक स्थिति बगडी जते है तो आवडी मोटी सेनाने साच्वीना शकाई सामराजीनू पतन था हवे आखा भारत में लोखंड मंळवाला गीवतु एटले के मगधमां जनपद नीजे लोखंड उपर मोनोपोली हाती हमापति थेगी। येले पण मौर्यानु पतन थेगियो श्रूंग कणव चेदी चोल पांडिय ये बदा राजाव शक्तिशाडी बनिया सामंती राजा आथा आब बद्धा बद्धा मौर्याना सामंती राजा आथा पाण ज्यार जोयू के मुख्य राजा दनवड़ा आवा लागया चे तो अबड़ी पड़ी इंडो ग्रीक नो प्रफव अधी गयो इंडो ग्रीक ना राजा आथा जेनु नावंतु डेमेट्रियस एमने 185 इस्विशन पूर्वमा बदक्षण औने खुरासान आब अबनने जितिली धा अनने पची गांधार कांबोज उपर आक्रमन करी अनने परिणा कारणें ब्रुहद्रत मौर्यय जे युद्ध करवा जवु जो ये ब्रुहद्रत मौर्यय युद्ध करवा नी ना पाड़े चे अनन परिणाम 100 रुपे इमना सेना पती पुष्य मित्त शूंगे ब्रुहद्रत मौर्यय नी हत्या करी मौर्यय सामराज्यने समाप्त कर नाख्यों तो मौर्य ना पतर्ना कारणों आबधा गणाई जे हवे मौर्य सामराज्यनों एक चेप्टर आपड़े थोड़ू एवु भणिया तो आगण नी आपड़ी जीपीएसी नी परिक्षाव मां मौर्य सामराज्य संबंधित केवा केवा सवाल एम सी क्यों मां पुछायला चे ए जो ये मरबर जेमके सवाल चे के नीचे ना पैकी कया अथवा कयो अधिकारी अथवा अधिकारियों उल्लेक मौर्य शासन मां नथी मढ़तों जेमके समाहरता, सन्नीधाता, कुमारमात्य अन्तपाल । नीचे कोई उल्लेक नहीं आगा ब्राबर चलू एना बची नेक्स्ट नीचे ना मेगस्थनिजना वृत्तांत अनुसा नीचे ना पेगी कया विधन साचा छे पाटली पुत्रनों निर्माण गंगा अने शोण नदीना संगम साने थयुआतू भारतनी वस्ती सात वर्गमा विभाजी तती पाटली पुत्रन नगर्नों वैवट 20 सभ्योनी समीतिना हात मा अतो अने चंद्रगुप्त मौर्यने सुरक्षामा महिला अंग्रक्षको हती तो कया कया विधान साचा पड़ाजे मरबर तो भै अहीं आपड़ु पेलु विधान तो साचुच्छे के भै गंगा अने शोण नदीना संगम स्थ अने ज पाटली पुत्र नी रचना थाई आती ब्राबर पची बीजु भारत नीवस्ती साथ वर्गमा विवाजेतती ए पन साचुचे पाटली पुत्र ना नगर्नों वैवट 20 नाई 30 सदस्योना हात मा अतो अने चंद्रगुप्त मौर्यनी सुरक्षामा महिला अंग मौर्य काड मा पणिया अध्यक्ष खाली जग्या आता वेपारवाणी जेना अधिकारी सरकारी खेती ना संचालक टंक शाड ना अधिकारी के जंगलों ना संचालक जवाबावसे टंक शाड ना अधिकारी मौर्य सिक्का बनावनार अधिकारी ने पणिया अध्यक्ष केव मरबर मौर्य प्रशासन व्यवस्थामा अलग अलग अधिकारियोंना नाम अनेना विभाग नाम आपन आपने भणवान होई छे एमा थी या सवाल आवेल होई छे मरबर नेक्स्ट मौर्य वहिवटी तंत्रमा कर उघ्रावनार मुख्य अधिकारी कया नामे ओडखाता हता सम्राट अशोक ने एना भाईयो ना विरुद्ध मा मदद करियाती तो त्यारे जवाब आवे छे काउटिल्य ना पौत्र राधा गुप्त मरबर राधा गुप्त ए अशोक सम्राट ने मदद करे छे जेवू महत्व चंद्रगुप्त मौर्य ना जीवन मा चानक्यनु छे एवुज महत्व सम्राट अशोक ना जीवन मा राधा गुप्त नुझे मौर्य समाजनु साथ वर्गमा विभाजनी बाबत नुलेक ए विशेश सतह खाली जग्यामा करवा मा आवे छे तो जवाब आवे छे मैगस्तनिज ना इंडी कामा करवा मा आवे लो छे कोटिलियन अर्थ शास्त्रम नाती बाध ग्रंतोम नाती विशाक दतना मुद्रारक्ष सम्मापन नाती मैगस्तनिज ना इंडी कामा ज़ सवराष्टन ना शासन माटे समराट अशोक द्वारा कोणी निमणु करवा मा आवे लियती तो जवाब आवे तुश्वा अवे जरी ते जी पी एसी मेंस मापन मौर्य सामराज्य ना सवाल नी चर्चा करवा मा आवे लियती तो जयारे तमें सिटी एडमिनिस्ट्रेशनी चर्चा करवा जाओ तो आपड़े छ समीतियो ना उल्लेक करवो पड़ से मराबर भैवई तरीस सब्यो द्वारा नगर नु प्रशासल चलावा मा अवतू उतु छ समितियोती मराबर श behaviour धरेक समिति मा पाकेटला सदस्य तो के पांच सदस्य आता कई-कई समितियोती तो जवाब चपई जन्म मरण noon्ध समितियोती पसी वीदेश समितियोती पांच मी उत्पादित वस्तु औनी समीति अती अने छठी कर समीति बरबर छह चानू काम आपड़े आगड़ जोएल हुआतु बरबर ए लखी शको प्लस एप डेटा पनेड करी शको के आज ए आकू मौर्य सामराज्येनू एडिमिनिस्ट्रेशन अतुए सपतांग सित्धांत ना आधारे चालतू ही तू मराबर स21 शिद्धांत आपड़े त्रोण पाट पाली सेके जो बशोशब्दमा आपड़े जवाब लगफ़ा नो है तो आपड़े ना 3 पाली येचे पेली प्रस्तावना बीजी मुख्यविश्येवस्तू अने 3 जू अन्ते थ्री स सभ्योनी कांसएल धारा छ समीती नी रचना करवामा ःति यति दरेख समीती पाँचस दस्य रता तैमना ध्य वह प्रशाशन चालतू अँचROवर कांगरी या है ँचो व्रुद्धो छे ए मुझब सरकारी नीतियों बनावा मा आउती है कि रोजगारी केटली जनरेट करवानी छे कर कोणी-पासेती लिए शकाईचे कोणी पासेती नाथी लिए शकातो तेमने भारतम मुर्य साम्राज्यम वेपार करवा माते लाइसनस आपया छे विदेशी वेपारियो जे जग्या जवा माकताओ ए ट्रांस्पोर्टेशन नी विवस्था आपेचे एमने चिकिचसानी फेसलिटी पन आपेचे एमनी साथे छेतर पिंडी ना था ए द्यान राखेचे एमना चलनी सिक्कावने एक्स्चेंज करी आपेचे आने मानो के कोई विदेशी व्यक्ती नी भारत मामृतियो थाईगे तो ए विदेशी व्यक्तीनु शब डेड़ बोडी आने एनी तमाम वस्तुऊ एमना परिवार्सुदी पोंचाडे ए प्रकाणी काम ए विदेश समीती करेचे पची उद्योग समीती विविद उद्योगों नी रचना शहर मा करवी कारीगरों केटला कल्ला काम करशे उद्योगों ए सारा चालवा जो ये वस्तुनू उत्पादन क्यारे वधारू क्यारे उत्पादन घटाडवू वस्तु छे वेपारियों केटला रुपया मा वेच्वा आपने उद्योग समीती पासे जे वेपार यो ये वस्तुओ लिधी छे ए वस्तुओ बजार मा केटला रुपया मा में च्वी एनि मैक्सिमुम रीटेल प्राइस वेपार वानी जे समीती नकी करती यती वस्तुओ तमां वर्गना लोकोन चेक करें शे वेपारवानी जे समीती वस्तुओ नी मनोपोली ना थे ही जाए मरबर एक वस्थू एक व्यक्ति खरीदेचे पण एजो वधारे खरीदवा मागतो होई तो एणे वधारे वस्थू खरीदवा माटे एक्स्ट्रा टेक्स आपवो पड़े वेपारी ओने लाइसंस आपवानू आंतरिक वेपारी लाइसंस अपवानू विदेश वेपार नू नाट करवी, जुनी नवी मिंक्स ना थवी वस्तु ओ खराबित येनी पेलेनु वेचान करवी देवु और खराब्थेली वस्तो नो नाष करो आ बद्धु काम उत्पादित वस्तु समीती द्वार करवामा आउतु अतु छेले आवे कर समीती कर समीतीनु काम ए तमाम प्रकानी वेचाती वस्तु उपरती टेक्स लेवानु अतु जो भारतिय वस्तु वेचवामा आवती है शे तो भारतिय वस्तु ना वेचान किम्मतु पर दस्टका कर लेवामा आवतो है तो विदेशी वस्तु नी वेचान किम्मतु पर वीस्टका कर लेवामा आवतो है तो आम उपरोक्त माईतीना आधारे प्राचीन भारत मापन मेक इन इंडिया कॉंसेप्ट नुमहत्वजुवा मड़े छे राज्य प्रशासन ए साथ सिध्धान्त सप्तांग सिध्धान्त ना आधारे चालतू अतू जेनी रचना चानक्य करियाती अने राज्यना साथ अंग केवा माविया आता राजा, अमात्य, जनपद, दुर्ग, कोश, बल अने मित्र अने चानक्यना मत्मुझब जे देशना जे राष्णना साथे साथ अंग मजबूत शे ए इन्विंसिबल अजही बनी जतू जे ब्राबर तो उप्रोक्त छ समीतियो सप्तांग सिद्धांत एना आदारे समग्र मौर्य सामराज जेनु प्रशासन अने नगरपालीकानु प्रशासन चलावामा आउतू अतू अने जेना आदारे लोकोनी सुखा कारीमा वदारो थतू अतो ने मौर्य सामराज जेनी आर्थिक शम्ता आपन तम्हें एक वाक्य उमेरी शको के मौर्य प्रशासनिक पद्धती माथी आधुनिक समय नापन घणा वदा प्रश्णों ने हल करी शकाए छे आपने दस मार्क नों जो सवाल होए तो आ रीते तम्हें जवाब लगता हो तो एमाथी आरामती तमने साथ आजुबाजु मार्क मड़ी जर्शे आपने दरेक दरेक मुद्धा ने अपड़ी अधिकारी बेच माँ भणवानू थासे अधिकारी बेच जे शरू थाई चे फर्स्ट ओफ ओगस्ट थी अने लाइव लेक्चर रेकोडेड लेक्चर बद्धु जो अमड़ से आखी बेच नी जो वधारे सारी माहिती तमारे जोती होई तो आप लोको 81283-81283 उपर वाट्सप उपर एक कॉंटेक करी शको छो अत्वा आ नमर उपर फोन करीने अपन माहिती प्राप्त करी शको छो अने पेली ओगस्ति आबियाच चालू थाई छे चाहूद विशेई भणाव अमाउसे एक्सपर्ट फेकल्टी द्वारा लाइव लेक्चर रसे पांसोती वधारे कल्लक्ना लेक्चर रसे रेकोर्डे लेक्चर जो ही शको छो PDF माटीरल, GCRT, NCRT, Topic Wise Test, Mock Test, Daily Current of a Lecture, Interview Guidance, Mock Interview Guidance ए बदु तमने मढ़े छे वेलिडिटी डोट वरष्णी मढ़े छे मराबर विदाउट माटीरियल तमें आवा मागो छो कोर्स नी अंदर 9999 एक्दम नजीवी किम्मत गणाशे तो तमने आट डोट वरष्णी वेलिडिटी मढ़े छे एडले केटला महिना अधार महिना नी वेलिडिटी मढ़े छे मराबर अधार महिना माटे केटला रुपिया वापरवना थाई तमारे राउंड फिगर पकड़ो चव दोजार मतलब एक महिना माटे तमें 900 रुपिया आजू बाजू आपो जो आने जीपीएसी अना तमाम विश्व प्रिलिम्स मेंस इंटेर्वी लेवल सुधीनू गाईडन्स तमने मढ़ी जाई छे मराबर भई आपने एक जोड़ी कपड़ा लेवा जाई है तो एमा पन आपने 1000 रुपिया थी वधारे थाई जाई जाई जे मराबर पन आतो जीपीएसी क्लास वन जेवो रेंक तमने मढवा पात्र छे बराबर अने एनू प्रोपर गाईडन्स एक दम बेस्ट स्टडी मट प्रकार नी जे बेच होई एने क्यारे पन छोड़ाई नी तो आप सव विध्याती मित्रो प्लस आपना जेटला मित्रो होई जेटला लोको कोलेज मा बनता होई एडवांस मा तयरी करवा मागता होई जे लोको ए अन्यक्लासिस करेला चे पण संतोश न थी मढ़ेलो तो आ क्लासिस नियंदर तमें जोडाई शको अधिकारी बेच मा जल्दी थी जोडाई शको और तमारा केरियर ने सफड़ता पावी शको छो बराबर सो आ साथे आपड़े इतिहास विशेणों जे डेमो लेक्चर हो तो बराबर एने सक्सेस्फुली यहां समाप्त करिया छे आप भगवान ने एतिच प्राथना आप सव माटे अने मारा माटे पन पर हुप पन थोड़ो स्वार्थी मानस्थू के भगवान आप सवनी अने मारी पनिच्छा पूरी करे आपड़े जे सरकारी यदिकारी बनवू छे सारा पईशा कमा वाचे ए आपड़ो पेलो मुद्दो पेज चे वराबर भले आपने के लोक सेवा लोक सेवा पन अल्टिमेटली भई पैसा बोलता है सारा पैसा कमा वाचे सारू स्टेबल जीवन जीवू छे औने लोकोनी सेवा पन करवी चे तो परबर्म परमात्मा आपड़ा सवनी आए चाने पूरी करे यवी प्राथना अने आप सवने आवनारी तमाम परिक्षाव माटे ओल्ट बेस्ट फरी पाच आपने भेगा थेया तिया शुदी बधाने थाइंक यू वेरी मच